Yatharth Maharashtra 2.0 batch में आप सबका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं अपने सिलेबस के सेकंड चैप्टर की। जैसा कि आपको बताई है, यथार्थ महाराष्ट्र 1.2 पिछले साल हुआ था, उसमें हर एक चैप्टर तीन से चार लेक्चर में आपको पढ़ाया गया था और इस बार यथार्थ महाराष्ट्र आपको पूरा चैप्टर पढ़ाएगा वन शॉट में। एकाच व्हिडिओमध्ये पूर्ण चॅप्टर तुम्हाला एकाच झटक्यामध्ये शिकवलं जाणार आहे, ते किती क्वेश्चन पण तुम्हाला शिकवले जाणार आहेत। तर याच्या आधी आपण लॉज ऑफ मोशन चॅप्टर पाहिला होता आणि आता आपण work and energy हा जो चॅप्टर आहे तो पाहणार आहोत आणि आपल्या सिलेबसमधला हा दुसराच चॅप्टर आहे, Physics चा आपण दुसराच चॅप्टर आहे। चला सुरुवात करूया मग आपण। या ठिकाणी काय काय आपण पाहणार आहोत, क्या क्या अपन नया सीखने वाले हैं इस चैप्टर में, ये भी हम देखेंगे। टॉपिक्स टू बी कवर्ड में देखिए जरा क्या है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि भाई वर्क क्या है, ENERGY क्या है, मैकेनिकल ENERGY नाम की चीज क्या होती है। इस ENERGY और ENERGY के साथ अगर मैंने मैकेनिकल जोड़ दिया तो इसमें क्या नई चीज हमें देखने को मिली। उसके बाद law of conservation of ENERGY, ये सारी चीजें आज के लेक्चर में कवर होने वाली है। लेकिन लेक्चर बहुत बड़ा होने वाला है, कम से कम दो या ढाई घंटे का लेक्चर ये हो सकता है, तो उसके लिए भी आप तैयार रहिए क्योंकि कंटेंट ही वैसा है। तो ये है आपका पहला पेज। इस पेज पहले पेज पे देख लीजिए सब लोग, पूरा डेडिकेटेड स्टेट बोर्ड का पूरा कंटेंट आपको वैसा का वैसा पढ़ाया जाता है। हम पूरी रिस्पेक्ट करते हैं S C E R T, okay. जैसा एन सी ई आर टी होता है पूरे सेंट्रल टीम के लिए, वैसे महाराष्ट्र के लिए क्या होता है, S C E R T होता है, जो रिसर्च करके महाराष्ट्र के लिए कंटेंट बनाता है। यस, अब देखिए ये है work energy, mechanical energy, law of conservation of energy, free fall. देखिए यहाँ पे बहुत सारे लोग कुछ एक्टिविटी कर रहे हैं, कोई पढ़ाई कर रहा है, कोई खेल रहा है, कोई टीवी देख रहा है, कोई वजन उठा रहा है, राइट। यहाँ पे अलग अलग एक्टिविटी है। In which of the picture, in which of the picture above has work been done. ऊपर कौन सी एक्टिविटी में आपको वर्क दिखाई दे रहा है? आप तो बोलोगे सर सभी वर्क कर रहे हैं, यहाँ पे पढ़ाई करना भी एक प्रकार का वर्क होता है, ओके। यहाँ पे ये पर्सन खड़ा है तो ये हो सकता है कोई एक्टिविटी कर रहा हो, अपने दिमाग में कुछ खेल रहा हो, उसके ये उसके लिए भी कोई एक्टिविटी हो सकती है, ये भी वर्क कर सकता है। उसके बाद में टीवी देख रहे थे, टीवी देखना तो भैया सबसे बड़ा वर्क है। हम है ना बोलते हैं कि हम मैच चल रही है, हम बैठ के वहां पे जाकर के और हमने तीन चार घंटे का पूरा मैच देख लिया, उससे भी ज्यादा समय का हमने मैच देख लिया, तो हम बोले देखो भाई कितना हमने काम कर लिया, पूछ लो हमें कौन से ओवर में कितने रन बने थे, राइट। तो हम बोलते देखो भाई ये भी वर्क है, और यहाँ पे एक पर्सन वजन उठा रहा है तो ये भी आपको लग सकता है कि ये वर्क है। लेकिन Physics की भाषा में साइंटिफिक तरीके से अगर मैं बात करने की कोशिश करूं तो ये सारी चीजें सारी की सारी वर्क नहीं हो सकती। क्या बोला मैंने? यहां पर जितनी चीजें आपको देख रही है वो सारी की सारी चीजें वर्क नहीं हो सकती। पढ़ाई करना Physics के अकॉर्डिंग कोई वर्क नहीं हो सकता, टीवी देखना Physics के अकॉर्डिंग कोई वर्क नहीं हो सकता। फिर आप बोलोगे सर कि वर्क होता क्या है, ये तो बताइए।
तो हम Physics वर्क क्या होता है ये हम बताएँगे। साइंटिफिक भाषा में वर्क होता क्या है इसकी हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं कि भाई ये वर्क नाम की चीज किससे बनती है। तो जब मैं वर्क की बात कर रहा हूं तो वर्क बताने के समय मुझे बताना पड़ता है कि देखो भाई कितना फोर्स बॉडी के ऊपर लगा है। फोर्स का मतलब क्या होता है? पुल और पुश, किसी चीज को धक्का देना या किसी चीज को अपनी तरफ खींचना, ये क्या होता है? ये फोर्स होता है, राइट। किसी चीज को पुल करना, पुश करना। फोर्स क्या होता है? फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है। फोर्स क्या है? वेक्टर क्वांटिटी है, जिसको अगर मैं बताना चाहता हूं तो मुझे मैग्नीट्यूड भी बताना पड़ेगा और मुझे डायरेक्शन भी बतानी पड़ेगी। ऐसी वेक्टर क्वांटिटी होती है फोर्स, राइट। और फोर्स क्या कर सकता है? फोर्स क्या कर सकता है? कोई चीज अगर मोशन में है तो उसे स्टॉप कर सकता है, कोई चीज अगर रुकी हुई है तो उसे मोशन में ला सकता है। <clears throat> Newton first law of motion क्या कहता है कि body remains in a state of rest और यूनिफॉर्म मोशन। बॉडी एक जगह पर ही रहती है या फिर बॉडी मोशन में आती है। बॉडी एक जगह पर ही रहती है या फिर बॉडी मोशन में आती है। क्यों मोशन में आती है? जब उसके ऊपर फोर्स लगता है, जब उसके ऊपर फोर्स लगता है ना, मतलब जब तक बॉडी के ऊपर फोर्स नहीं लगेगा तब तक वो अपनी जगह पर ही रहेगी, रुकी हुई रहेगी, या फिर वो मोशन में है तो वो मोशन में ही रहेगी। कब तक रहेगा ऐसा? ऐसा कब तक चलता रहेगा? जब तक उसके ऊपर कोई अनबैलेंस एक्सटर्नल फोर्स एक्ट नहीं होता। समझ में आ रहा है? फोर्स के भी टाइप होते हैं, फोर्स के भी टाइप होते हैं। फोर्स हो सकता है कि बैलेंस हो, हो सकता है कि अनबैलेंस हो। फोर्स हो सकता है कि बैलेंस हो, हो सकता है कि फोर्स बैलेंस हो, हो सकता है कि फोर्स अनबैलेंस हो सकता है बैलेंस हो, हो सकता है अनबैलेंस हो। ओके, अब ये बैलेंस और अनबैलेंस मतलब होता क्या है, मैं एकदम सिंपल भाषा में आपको समझाता हूँ। आप घर में काम कर रहे हो, है ना, काम नहीं कर रहे, बेसिकली तुम घर में काम नहीं कर रहे हो, तुम्हें काम करना बिल्कुल भी बोरिंग लगता है, है ना। तो मम्मी ने, मम्मी ने बताया आपको यार थोड़ा सा काम कर लिया कर, थोड़ा सा, है ना बेटा, थोड़ा सा काम कर लिया कर, घर में थोड़ा सा जो आपकी खुद की रूम है उसको साफ कर लिया कर, थोड़ा सा अपनी रूम जो है गंदगी वहां पे जा-, ज्यादा हो चुकी है, थोड़ा सा झाड़ू पोछा लगाया कर अपनी ही रूम में, अपने कपड़े जगह पे रखा कर, अपने जो स्कूल का, मैंने बहुत सारे ऐसे बच्चे देखे अभी, अ, रिसेंटली हमने एक, अ, यशस पिछले साल के जो बच्चे थे उनको फेलिसिटेट किया हमने, तो वहाँ पे हम कुछ पेरेंट्स ने हमको बताया कि इतने किताबें रहती है घर में और सारी किताबें पूरे घर में फैली हुई होती है, है ना, और <laughs> बच्चे उठाते भी नहीं उसको। ओके, तो ये जो केस है वो मम्मी के पास में गया, तो मम्मी ने आपको बताया कि भाई ऐसा मत करो वैसा मत करो, लेकिन तुम कहाँ पे सुन रहे हो? मम्मी जो तुम्हारे ऊपर फोर्स लगाती है, मम्मी जो तुम्हें डांटती है, ये तुम्हारे लिए क्या हो गया? ये तो तुम्हारे लिए बैलेंस फोर्स है।
ये तो तुम्हारे लिए बैलेंस फोर्स है। बैलेंस फोर्स मतलब जिसका कोई फर्क ही नहीं पड़ता आपके ऊपर, वो बैलेंस फोर्स हो जाता है, राइट। लेकिन वही बात फिर क्या होती है, पप्पा के पास चली जाती है। वही बात क्या होती है, फिर पप्पा के पास में चली जाती है और पप्पा अपने को एक ही बार में समझाते हैं। और पप्पा का जो समझाने का तरीका होता है, आपले वडील आपल्याला ज्या पद्धतीने समजावून सांगतात आणि त्याच्यानंतर आपल्यामध्ये जो बदलाव होतो, मग आपल्याला माहीत पडतं, मम्मी तुम्हाला काय म्हणेल की तुम है ना, तू फक्त त्या पप्पांच्याच लायकीचा आहे, है ना, क्योंकि पप्पा का जो बताने का तरीका है, आपके ऊपर जो फोर्स एक्सर्ट करने का तरीका है, वो कैसा फोर्स है भाई, अनबैलेंस फोर्स। समझ में आ रहा है? एक्सटर्नल मतलब बाहर से एक्ट होने वाला, अनबैलेंस मतलब जो आप नहीं झेल सकते। समझ में आ रहा है? तो वो आपके ऊपर लगा और फिर आप सीधे हो गए। आपका सीधा होना ये किस, ये क्यों हुआ? क्योंकि आपके ऊपर अनबैलेंस फोर्स लगा। ओके, तो बेसिकली फोर्स बॉडी के ऊपर लगता है, लेकिन फोर्स कैसा होना चाहिए? अनबैलेंस्ड फोर्स होना चाहिए। जब अनबैलेंस्ड फोर्स लगता है बॉडी के ऊपर तो बॉडी जो है मोशन में आ जाती है। समझ में आ रहा है आपको? बॉडी जो है मोशन में आ जाती। ओके, बॉडी जो मोशन में आ जाती है। वर्क की बात हो रही है, फोर्स की बात हो रही है, बैलेंस और अनबैलेंस की बात हो रही है। बाद में यहाँ पे बात होगी डिस्प्लेसमेंट की। यहाँ पे किसकी बात होने वाली है? यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट की बात होने वाली है। किसकी बात होने वाली है? डिस्प्लेसमेंट की यहाँ पे बात होने, होने वाली है। तो जो वर्क अपना बनता है तो किससे बनता है? फोर्स से बनता है और डिस्प्लेसमेंट से बनता है। ये दोनों फैक्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आपको वर्क डिफाइन करना है तो। ओके, वर्क डिफाइन करना है तो। ओके, देखिए फोर्स अप्लाई हुआ, बॉडी को आपने धक्का दिया, लेकिन बॉडी अपने जगह से हिल ही नहीं रही, बॉडी अपने जगह पर ही है, तो हम क्या बोलेंगे कि वहां पे वर्क हुआ ही नहीं। लेकिन आपने धक्का दिया, आपने फोर्स लगाया और फोर्स लगाने के बाद में बॉडी अगर अपनी जगह से डिस्प्लेस हो जाती है, अगर बॉडी अपने जगह पे डिस्प्लेस हो जाती है तो हम बोलते देखो हाँ यहाँ पे वर्क हुआ है। ओके, यहाँ पे वर्क हुआ है। तो बेसिकली अगर मैं वर्क की बात करूं तो वर्क इज इक्वल टू होता है force into displacement, force into displacement, F cross S है ना, फोर्स इनटू सॉरी ये क्रॉस भी नहीं है, F dot S, F dot S ऐसा होता है, है ना। ये आगे चल के आपको समझ में आएगा कि ये एफ डॉट एस होता है और कभी-कभी आपको क्रॉस प्रोडक्ट भी दिखेगा, है ना। वो चीज़ें अलग-अलग है, थोड़ा सा हायर लेवल पे अगर आप जाओगे तो आपको समझेगा। यहाँ पे डॉट लिया जाता है, जहाँ पे डॉट लिया जाता है तो जहाँ पे डॉट लिया जाता है ये डॉट प्रोडक्ट है, मतलब वर्क और डिस्प्लेसमेंट इनका ये डॉट प्रोडक्ट है। क्या है? डॉट प्रोडक्ट। तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे एफ एस, और जब जहाँ पे डॉट प्रोडक्ट आता है तो वहां पे क्या लिया जाता है? कॉस थीटा लिया जाता है, कॉस थीटा लिया जाता है। ओके, टेंशन मत लो, ज्यादा टेंशन मत लो।
पहले आपको इतना समझना है कि अगर मुझे वर्क, अगर मैं वर्क की बात कर रहा हूं तो पहले फोर्स कितना है वो आपको देखना पड़ेगा, बाद में आपको इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किसके साथ में, डिस्प्लेसमेंट के साथ में आपको इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जब आप फोर्स को डिस्प्लेसमेंट के साथ में मल्टीप्लाई करोगे तब क्या होगा, तब आपको दिखेगा कि वर्क हुआ है। ओके, वर्क हुआ है। अब मान लीजिए, मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, मान लीजिए कि आपने फोर्स लगाया, आपने फोर्स लगाया और फोर्स लगाने के बाद में जो डिस्प्लेसमेंट है वो कुछ भी नहीं हुआ, डिस्प्लेसमेंट जीरो हो गया। डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया, डिस्प्लेसमेंट जीरो हो गया। ओके, मतलब आपने धक्का दिया, बॉडी अपनी जगह पर ही है, बॉडी के अंदर कुछ भी डिस्प्लेसमेंट नहीं हुआ, तो मैं क्या बोलता हूँ, डिस्प्लेसमेंट जीरो। तो यहाँ पे देखिए एफ क्रॉस जीरो है ना, एफ इंटू जीरो मैंने लिखा, मतलब यहाँ पे वर्क कितना हो गया भाई, वर्क यहाँ पे जीरो हो गया। अरे ये बात समझ में, वर्क तो जीरो हो गया। अब ऐसा भी हो सकता है, ओके, ऐसा भी हो सकता है कि आपने फोर्स लगाया ही नहीं हो। अगर आपने फोर्स ही नहीं लगाया, बॉडी अपने जगह पर ही रहेगी, है ना। तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट, इसमें अगर मैं बोलूँ कि फोर्स जीरो है तो फोर्स जीरो हो गया तो डिस्प्लेसमेंट तो अपने आप ही जीरो हो जाएगा, है ना। तो ये जीरो इंटू जीरो क्या हो जाएगा, बड़ा जीरो हो जाएगा। कुछ यहाँ पे स-, मतलब यहाँ पे कुछ मतलब ही नहीं रहेगा। अगर आपने फोर्स ही नहीं लगाया तो डिस्प्लेसमेंट भी नहीं होगा, तो फोर्स ही नहीं है तो डिस्प्लेसमेंट ही नहीं होगा। उस केस में भी क्या रहेगा, वर्क अपना जीरो रहेगा। आ रहा समझ में? वहां पे क्या हो जाएगा, वर्क आपका जीरो हो जाएगा। ओके, तो वर्क अगर आप चाहते हो तो आपको फोर्स लगाना पड़ेगा और फोर्स लगाने के बाद में बॉडी के अंदर डिस्प्लेसमेंट भी होना चाहिए। अगर बॉडी के अंदर डिस्प्लेसमेंट हो रहा है तो आप बोलोगे कि वर्क डन हो रहा है। अब देखिए यहाँ पर देखिए एक्टिविटी, यहाँ पर ये लड़की यहाँ पे बैठी हुई है, है ना, एक, एक बच्ची यहाँ पे बैठी हुई है, है ना, वो बे-, बेचारी पढ़ाई कर रही है अपनी। अब पढ़ाई कर रही है, पढ़ाई करते करते यहाँ पे आप देख रहे हो डिस्प्लेसमेंट तो कोई हो ही नहीं रहा, बॉडी तो अपने जगह पर ही है, एक दो घंटे से बेचारी पढ़ाई कर रही है। तो इस केस में फिजिकली, Physics के लैंग्वेज में यहाँ पर कुछ भी वर्क नहीं हुआ है। Physics की लैंग्वेज में यहाँ पे कुछ भी वर्क नहीं हुआ है। यहाँ पे एक बच्चा खड़ा है, है ना, इसको देख करके हमें तो लगता नहीं कि ये कुछ डिस्प्लेसमेंट कर रहा है, कुछ भी डिस्प्लेसमेंट नहीं कर रहा है, मतलब यहाँ पर भी वर्क क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये केस में ये छोटी सी बच्ची है, वो भी टीवी देख रही है, हो सकता है क्रिकेट की कोई मैच देख रही हो, इंडिया वर्सेस जिम्बाब्वे, तो यहाँ पे मैच देखी जा रही हो, तो यहाँ पे मैच देखी जा रही है, टीवी देखा जा रहा है, तो इसमें कुछ भी डिस्प्लेसमेंट नहीं है चीज़ों का। ये बहुत हो सकता है कि आधे घंटे से टीवी देख रहे हो, तो यहाँ पर भी कोई वर्क डन नहीं है। लेकिन यहाँ पर आपको वर्क डन दिखेगा, क्योंकि ये जो, ये जो पर्सन है ये कैसा मोशन में है, ये मोशन में जा रहा है, ये अपने जगह से क्या जा रहा है, आगे बढ़ रहा है, मोशन में ये पर्सन है। अगर ये मोशन में है तो ये जो वेट को क्या कर रहा है, डिस्प्लेस कर रहा है, फोर्स लगा रहा है, और फोर्स लगाने से क्या हुआ, डिस्प्लेसमेंट कर रहा है उसको। समझ में आ रहा है? इसमें बहुत अलग-अलग फैक्टर है, वैसे इसमें बहुत अलग-अलग फैक्टर है।
ओके, कि पहले ये, पहले ये जो ऑब्जेक्ट था, देखिए पहले मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ। यहाँ पर ये बॉटल पहले कहाँ पे थी? ये बॉटल पहले यहाँ पे नीचे थी, ये बॉटल पहले यहाँ पे नीचे थी, ओके, नीचे थी। उसके बाद में मैंने इसके ऊपर फोर्स लगाया, तो ये फोर्स कैसा लग रहा है? फोर्स लग रहा है ऊपर की दिशा में, ये फोर्स लग रहा है ऊपर की दिशा में, ये फोर्स जा रहा है ऊपर, ओके। और डिस्प्लेसमेंट कैसा हो रहा है? डिस्प्लेसमेंट भी हो रहा है ऊपर। समझ में आया आपको? देखिए ये यहाँ पे बॉटल है, इसके ऊपर मैंने फोर्स लगाया, कहाँ पे लगाया? अपवर्ड। तो डिस्प्लेसमेंट कहाँ पे हुआ? अपवर्ड। तो देखिए ये फोर्स भी ऊपर जा रहा है और डिस्प्लेसमेंट भी बॉटल का ऊपर हो रहा है, ओके। तो ये हो गया वर्क डन। अब देखिए, अब ये बॉटल मेरे हाथ में है, बॉटल मेरे हाथ में, ओके। तो फोर्स कहाँ पे लगा रहा हूं मैं? फोर्स में लगा रहा हूं ऊपर, ओके। अब देखिए ये हाथ है, ये, ये फोर्स लग रहा है बॉटल के ऊपर, ऊपर की तरफ फोर्स लग रहा है। मैंने इस बॉटल को पकड़ा और मैं कहाँ पे जा रहा हूँ? देखो मैं आगे बढ़ रहा हूँ, मैं आगे बढ़ रहा हूँ। अब इस केस में क्या हुआ, अगर आप देखोगे, अगर आप इस केस को ध्यान से समझोगे तो फोर्स यहाँ इधर लग रहा है और डिस्प्लेसमेंट जो है इधर हो रहा है बॉटल का। समझ में आ रहा है? जब ये चीज मेरे कंधे पर है, जब ये चीज मेरे कंधे पर है तो फोर्स कहाँ पे लग रहा है? ऊपर की तरफ। डिस्प्लेसमेंट कहाँ पे हो रहा है? इधर, इसका इस डायरेक्शन में, ओके। तो ऐसे केस में जो वर्क डन होता है वो जीरो हो जाता है। कैसे हो जाता है जीरो, ये भी मैं आपको बताऊंगा, ओके। तो ये बहुत सारे इसके एस्पेक्ट है, बहुत सारे अलग-अलग तरीके से आपको समझना है कि ये वर्क होता क्या है। इतना सिंपल भी नहीं है, दिमाग लगाना पड़ेगा सबको, ओके। तो यहाँ पे इस पर्सन ने वर्क कब किया? जब ये इसने वो जो सैक था, वो जो सैक था, वो जो जिस कं-, जिस, अ, पैकेज के अंदर वो मटेरियल भरा हुआ था, जब उसने उसको नीचे से ऊपर उठाया, अपने कंधों की तरफ, कंधों पे उठाया, तब क्या हुआ, वहां पे फोर्स लगाया और फोर्स के डायरेक्शन में अपवर्ड डिस्प्लेसमेंट हुआ। लेकिन जब वो आगे बढ़ रहा है उस केस में वर्क जो है जीरो हो जाएगा। समझ में आया आपको? इसके बारे में भी अभी मैं बताने वाला हूँ। चलिए ओके, मतलब अगर आप ओवरऑल देखा जाए तो वन टू थ्री कुछ भी वर्क नहीं हुआ है, और यहाँ पे वर्क तभी हुआ है जब चीज को जमीन से कंधे के ऊपर उठाया गया, जब वो चलने लगा तब जो वर्क डन है वो जीरो है। चलिए मैं समझाता हूँ आपको, इतना तो आपको समझ में आ गया होगा कि वर्क को समझने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा। वर्क को समझने के लिए आपको फोर्स के बारे में समझना पड़ेगा और डिस्प्लेसमेंट के बारे में समझना पड़ेगा। अगर डिस्प्लेसमेंट जीरो है फोर्स लगाने के बाद भी, तब भी वर्क डन कितना होगा, जीरो हो जाएगा। और अगर फोर्स ही जीरो है तो उस केस में तो डिस्प्लेसमेंट नाम की चीज आप छोड़ ही दो, वहां पे तो वर्क डन होगा ही नहीं। चलिए अगला पार्ट करते हैं, अगला पार्ट देखते हैं।
चलो अगला हो गया। अगले पेज पे देखिए जरा क्या बोला गया है आपको। Generally any mental और physical activities refer as a work. When we walk or run, the energy in our body is used to do necessary work. We say that a girl who is studying is working or performing work, but what is, but that is a mental work. Okay, वो जो बच्ची पढ़ाई कर रही थी इसको एक मेंटल वर्क बोला जाएगा, एक साइकोलॉजिकल तरीके से उसको वर्क माना जाएगा। लेकिन Physics साइकोलॉजी का वर्क अलग है, Physics का वर्क अलग है, Physics उसको वर्क नहीं मानता। ओके, देखिए भाई वो Physics वर्क नहीं मानता। आपने सर मैंने तो वर्क कम कर लिया, मैं तो दो घंटे से दो पेज पढ़ रहा था, मैं तो, मैंने तो पाँच न्यूमेरिकल सॉल्व कर लिया, मैंने तो वर्क कर लिया, लेकिन Physics उसको वर्क नहीं मानता। बात को समझिए, इमोशनल मत होइए। In physics we deal with physical work. Work has a special meaning in physics. Work is said to be done when a force applied on an object causes displacement of the object. यही तो हमने बताया, यही तो हमने बताया। हमने बोला कि जो Physics वर्क जो है, वर्क कब होगा, जब फोर्स अप्लाई किया जाएगा बॉडी के ऊपर, और फोर्स अप्लाई करने के बाद में बॉडी के अंदर डिस्प्लेसमेंट होगा। Work is said to be done when applied force on an object brings out its displacement, that we called work done in the language of physics. Okay, you have already learned that work done by the force acting on an object is the product of magnitude of the force and the displacement. Yes, okay. अब इसमें एक बात आपको नोटिस करनी पड़ेगी, बिल्कुल आप वहाँ पे मार्क कर लीजिए, यहाँ पे इन्होंने क्या बोला है अपने को। जो वर्क है वो किसका प्रोडक्ट है, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का प्रोडक्ट है। लेकिन जो डिस्प्लेसमेंट ऑफ ऑब्जेक्ट हो रहा है वो किसमें हो रहा है, डायरेक्शन ऑफ फोर्स, फोर्स के डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, है ना। फोर्स के डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए तभी वर्क माना जाएगा। समझ में आ रहा है? ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया, वो जो पर्सन जो अपने कंधों के ऊपर सैक उठा कर के लेके जा रहा था, तो उसके ऊपर जो फोर्स लग रहा था वो अपवर्ड फोर्स लग रहा था, और डिस्प्लेसमेंट जो हो रहा था वो इधर हो रहा था, इधर डिस्प्लेसमेंट हो रहा था, इधर डिस्प्लेसमेंट हो रहा था। ओके, मतलब फोर्स किसी अलग डायरेक्शन में है, डिस्प्लेसमेंट किसी अलग डायरेक्शन में है, तो इस केस में वर्क डन नहीं होगा, इस केस में वर्क डन नहीं होगा। वर्क डन तब तक ही हुआ है जब उस पर्सन ने यहाँ से बॉटल को, यहाँ से सामान को उठा करके अपने कंधों पर रखा, यही वर्क डन हुआ है। क्योंकि यहाँ पे फोर्स भी ऊपर लग रहा था, डिस्प्लेसमेंट भी ऊपर लग रहा था, मतलब डिस्प्लेसमेंट फोर्स के डायरेक्शन में हो रहा था।
डिस्प्लेसमेंट कैसा हो रहा था? फोर्स के डायरेक्शन में हो रहा था। यस, तो एक बात यहाँ पे आपके बुक में बिल्कुल इसको मार्क करके रखिए एकदम, आपके हो सकता अगर मार्कर से मार्क करना चाहो तो मार्कर से मार्क कर लीजिए, परमानेंट मार्कर से मार्क करना है उससे मार्क कर लीजिए, स्केच पेन, स्केच पेन का यूज कर रहे हो तो स्केच पेन से, या फिर बॉल पेन का यूज कर रहे हो तो बॉल पेन से। बिल्कुल यहाँ पे मार्क करके रखिए। डायरेक्शन ऑफ फोर्स, फोर्स के डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए, तभी उसे क्या माना जाएगा, तभी उसे वर्क माना जाएगा। यस, क्या बोला है, what are the different types of forces and their example. Okay, <clears throat> इसके बारे में अभी बात होगी। और, uh, क्या बोला है, Meenakshi wants to displace a wooden block from point A to point B along the surface of a table shown in the figure. She has used force F for the purpose. Has all the energy she spent been used to produce the acceleration in the block? Which force have been overcome using that energy? Okay, एक मीनाक्षी का एग्जाम्पल दिया गया है, हो सकता है इसकी डायग्राम भी अपने को दी गई है। यहाँ पे यूजर ब्रेन पावर देखिए, you have learn how to calculate the work done on an object when the displacement is in the direction of the applied force, but if the displacement is not in the direction of the applied force, how do we calculate the amount of work done? अगर फोर्स के डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है तो आप फोर्स को कैसे कैलकुलेट करोगे, है ना। हर बार ऐसा थोड़ी होगा कि जिस डायरेक्शन में फोर्स एक्ट हो रहा है उसी डायरेक्शन में वर्क डन होगा, ऐसा तो नहीं हो सकता, है ना। जिस डायरेक्शन में फोर्स एक्ट हो रहा है उसी डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट होगा, ऐसा तो आप नहीं बोल सकते हो, हर बार तो ऐसा होगा नहीं। तो अगर हमने फोर्स लगाया और उसके, उस फोर्स के डायरेक्शन में ना जा, जाते हुए बॉडी किसी और डायरेक्शन में डिस्प्लेस हो, डिस्प्लेस अगर हो रही है तो बताइए वर्क कितना हुआ और कैसे उसको कैलकुलेट किया जाए। एक बहुत बड़ा क्वेश्चन आपके सामने इन्होंने प्रस्तुत करके रखा हुआ है, एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क यहाँ पे आपको दिख रहा है। Use your brain power. Yes, चलिए इन दोनों ही बातों को यहाँ पे हम समझने की कोशिश करेंगे। ओके, देखिए इनका कहना है कि मीनाक्षी, मीनाक्षी क्या कर रही है, इसने ऑब्जेक्ट को ए पे था, इसको ये बी पर लेके गई। देखो यही पे बोला गया ना, from point A to point B along the surface of the table, she has to use force F for the purpose, has all the energy she spent been used to produce the acceleration in the block, which force have been overcome using this, using that energy. देखिए मीनाक्षी अपना कीमती समय यहाँ पर स्पेंड कर रही है इस ब्लॉक को ए से बी पे लेके जाने के लिए। ओके, अब इसने फोर्स लगाया, धक्का दिया, और फोर्स लगाने के बाद में क्या होता है? एसेलरेशन होता है। न्यूटन का सेकंड लॉ क्या कहता है? धक्का लगाओ बॉडी के ऊपर, बॉडी के ऊपर धक्का लगाओ, बॉडी के ऊपर जब तुम फोर्स अप्लाई करते हो तो क्या होता है? बॉडी के अंदर एसेलरेशन तैयार होता है। Okay, rate of change of momentum, body के अंदर चेंज होने वाला मोमेंटम डिपेंड करता है उसके ऊपर कितना फोर्स अप्लाई हुआ। Force applied on the body is directly proportional to the rate of change of momentum of a body, है ना। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे <clears throat> Meenakshi ने फोर्स लगाया, इसको ये ए से बी पे लेके गई, तो बताइए इसमें कौन सा फोर्स ओवरकम हो रहा है। आप साइकिल चला रहे हो, साइकिल आप चला रहे हो तो आपको पता है टायर और रोड इसके बीच में क्या हो रहा है? फ्रिक्शन। तो जो आप मस्क्यूलर वहां पे ENERGY खर्च कर रहे हो, जो आप मस्क्यूलर वहां पे फोर्स लगा रहे हो, वो जो फोर्स है वो फोर्स यूज हो रहा है किसके लिए यूज हो रहा है? टायर के बीच में और रोड के बीच में जो फ्रिक्शन हो रहा है, उस फ्रिक्शन को ओवरकम करने के लिए आपका जो फोर्स है, मस्क्यूलर जो फोर्स है, वो यूज हो रहा है, वहां पे स्पेंड हो रहा है। ओके, जो आप मस्क्यूलर फोर्स लगा के साइकिल चला रहे हो तो उसमें और भी एक फोर्स है, वो है एयर का ड्रैग। जो एयर, एयर का फ्लो चल रहा है, जो एयर के फ्लो का जो रेजिस्टेंस है, इसको भी ओवरकम करने के लिए आपके मस्क्यूलर फोर्स का यूज हो रहा है। ओके, मतलब ऐसा नहीं है कि साइकिल चला रहे हो तो टायर और रोड के बीच में फ्रिक्शन है उसको ही आप ओवरकम कर रहे हो, ऐसे बहुत सारे फोर्सेस है। समझ में आ रहा है आपको? एयर, हवा भी चल रही है, फ्रिक्शन भी हो रहा है, ग्रेविटी भी है, है ना। अगर आप बैलेंस नहीं करोगे तो ग्रेविटी की, ग्रेविटी की वजह से जो अर्थ का अट्रैक्टिव फोर्स है उसकी वजह से साइकिल गिर भी जाएगी, ये भी हो सकता है। तो आप बेसिकली कर क्या रहे हो? आप बेसिकली सभी चीजों को बैलेंस्ड कर रहे हो। सभी चीजों को क्या कर रहे हो आप? बैलेंस कर रहे हो। फ्रिक्शन को बैलेंस कर रहे हो, एयर को बैलेंस कर रहे हो, ग्रेविटेशनल फोर्स को बैलेंस कर रहे हो, इतनी सारी चीजों को क्या कर रहे हो आप? बैलेंस कर रहे हो अपने मस्कुलर फोर्स से। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ब्लॉक ए से बी पे गया, लेकिन इसमें और कौन-कौन सा फोर्स था? यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स भी था। ब्लॉक और टेबल के बीच में क्या था? फ्रिक्शन वाला फोर्स भी था। और ये जो फ्रिक्शन वाला फोर्स है ये भी वहां पे ओवरकम किया जा रहा है। ये जो फ्रिक्शनल फोर्स है ब्लॉक और टेबल के बीच का, इसको भी क्या किया जा रहा है? यहाँ पे ओवरकम किया जा रहा है और ब्लॉक को ए से बी पे लेके जाया जा रहा है, है ना।
ओके, मतलब जो फोर्सेस है सराउंडिंग में उनको ओवरकम करने के लिए भी आपकी ENERGY क्या होती है, खर्च होती है। अब बहुत सारे बच्चे सर बोलते हैं सर ये ENERGY और फोर्स इसमें क्या डिफरेंस है, है ना, वर्क और फोर्स में क्या डिफरेंस है, जरा बताइए हमें कि क्या डिफरेंस है। वो भी मैं आपको बताऊंगा कि वर्क और ENERGY में क्या डिफरेंस है, वर्क और फोर्स में क्या डिफरेंस है, राइट। चलो इतना हो गया, ये तो हमने समझ लिया। और यहां पर, यहां पर देखिए, यहां पर ये जो पिक्चर है ये आपसे कुछ कहना चाहता है, है ना। ये क्या कहना चाहता है देखो, हम बात कर रहे हैं कि जो डिस्प्लेसमेंट बॉडी का होना चाहिए, ये जो डिस्प्लेसमेंट है बॉडी का, ये कैसा होना चाहिए, along the direction of force, force के, फोर्स के डायरेक्शन में क्या होनी चा-, होना चाहिए, डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए, ऐसा आपको बोला जा रहा है, ऐसा आपको कहा जा रहा है। लेकिन इस डायग्राम को देखने के बाद आपको ये क्लियर हो जाएगा कि जो फोर्स है वो कहाँ पे लग रहा है, फोर्स कैसा लग रहा है, फोर्स लग रहा है इधर, और जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है इधर। मतलब फोर्स कहीं पे, डिस्प्लेसमेंट कहीं पे, फोर्स कहीं पे, डिस्प्लेसमेंट कहीं पे। अगर डिस्प्लेसमेंट फोर्स के डायरेक्शन में नहीं है, अगर डिस्प्लेसमेंट फोर्स के डायरेक्शन में नहीं है तो बताइए फोर्स को, तो बताइए वर्क को कैसे कैलकुलेट किया जाए। आप तो बोलते हो कि फोर्स के डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए, लेकिन अगर फोर्स के डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट नहीं है तो आप उसको कैसे कैलकुलेट करोगे? ये भी सोचने वाली बात है। ओके, हम्म, हम्म, ठीक है ना, यस। और भी, और भी कुछ चीजें हैं जो आपको मैं समझाने वाला था। हम्म। चलो इतना तो आपको समझ में आ गया कि हाँ, चलिए मैं आपको बताता हूँ अभी कि वर्क में क्या डिफरेंस है, वर्क और ENERGY में क्या डिफरेंस है, ठीक है ना। और work ENERGY इन दोनों से फोर्स कैसे अलग है, इसके बारे में भी आपको मैं अभी बताने वाला हूं। ओके, चलिए ENERGY होता क्या है, पहले हम ENERGY को समझेंगे फिर हम वर्क को समझेंगे, ठीक है ना। देखिए आपने खाना खाया, आपने खाना खाया, खाने में क्या खाया आपने, आलू की सब्जी खा ली, है ना, आलू और रोटी ये आपने खा लिया। अब आलू और रोटी खाने के बाद आपके अंदर की जो कैलोरीज है वो बढ़ गई। आपने सुना होगा, आप बहुत बार देखते हो इतनी कैलोरीज कम है, इतनी कैलोरीज कम है, अगर ये करोगे तो इतनी कैलोरीज बर्न हो जाएगी, अगर ये खाओगे तो इतनी कैलोरीज आपकी बर्न हो जाएगी, ऐसा आपने बार बार सुना होगा। तो आलू और रोटी खाने के बाद में आपकी जो है ENERGY बढ़ गई, मतलब आपके अंदर जो कैलोरीज थी वो बढ़ गई है।
ओके, कैलोरीज क्या है? यूनिट है। ENERGY को मेजर करने का जो यूनिट है वो क्या है आपका? कैलोरीज है। जितनी ज्यादा कैलोरी उतनी ज्यादा ENERGY। मान लीजिए आपने दो रोटियां खा ली आलू की सब्जी के बाद में, और आपकी जो ENERGY है वो कितनी हो गई भाई? एक हज़ार कैलोरी। आपकी ENERGY कितनी हो गई? एक हज़ार कैलोरीज। इतनी ENERGY आपको मिल गई दो रोटी और एक दो रोटी के साथ में आलू की सब्जी खाने के बाद। ओके, फिर आपको घर पे कुछ काम करना था, तो आप घर पे कुछ काम कर रहे हो, हो सकता है घर में बहुत, अ, जो है ना, आपण काय म्हणतो मराठीमध्ये, घरामध्ये खूप जास्त धिंगाणा झालेला होता आणि खूप जास्त कपडे अस्तव्यस्त पडलेले होते, है ना, सर्व जो घरात आहे सर्व ठिकाणी धूळ पडलेली होती. मग तुम्ही काय केलं, तुम्ही घर झाडून काढलं, तुम्ही घरामध्ये ज्या वस्तू होत्या त्या तुम्ही जागेवर ठेवून दिल्या. ओके, म्हणजे तुम्ही काय केलं, वर्क केलं. पण वर्क केल्यानंतर काय झालं, तुमच्या जवळ जी ENERGY होती आणि तुमच्याकडे किती होती, वन थाउजंड कॅलरीज. मग त्याच्यापैकी काय झालं, तिच्यापैकी समजा दोनशे कॅलरीज इतकी ENERGY खर्च झाली. ओके, तुम्ही काम केलं आणि तुमच्यामधली किती ENERGY खर्च झाली, दोनशे कॅलरीज इतकी ENERGY तुमची खर्च झाली. तर किती उरली आता, आठशे कॅलरीज इतकी ENERGY तुमच्याकडे उरली, है ना. आठशे कॅलरी इतनी, इतकी ENERGY तुमच्याकडे आता उरलेली आहे. आठशे कॅलरीज इतकी ENERGY तुमच्याकडे काय आता उरलेली आहे. समजलं? मग तुम्ही असं म्हणू शकता की जे तुम्ही वर्क केलं त्या वर्कमध्ये समजा तुमची दोनशे कॅलरी इतकी ENERGY खर्च झाली, याचा अर्थ जे वर्क झालं ते वर्क दोनशे कॅलरीजच्या बरोबर आहे. समजलं? दोनशे कॅलरीजच्या बरोबर आहे. असा प्रकार आहे. ओके, वर्क है ना, ENERGY, ENERGY of the system, ENERGY of the system. Okay, म्हणजे तुम्ही जेवण केलं तर तुम्ही काय आहात, एक सिस्टीम आहात, आणि तुमची जी ENERGY आहे ती किती आहे, एक हजार कॅलरीज. मग यापैकी किती खर्च झाली, दोनशे खर्च झाली. म्हणजे तुम्ही असं म्हणू शकता ENERGY lost by the system, ENERGY lost by the system, सिस्टीममुळे जी ENERGY लॉस झालेली आहे, ENERGY lost by the system ही किती आहे, दोनशे कॅलरी, दोनशे कॅलरी. तर सिस्टीम जी ENERGY लूज करते त्याला आपण म्हणतो वर्क डन.
त्याला आपण काय म्हणतो? Work done. ओके, उसको क्या बोला जाता है? उसे बोला जाता है वर्क डन बोला जाता है भाई उसको। Energy lost by the system that we called work done. Energy of the system ये अलग टर्म है, energy lost by the system ये अलग टर्म है। सिस्टम जो ENERGY लॉस्ट करती है उसी को क्या बोलते हैं हम? उसी को हम वर्क डन बोलते हैं। ओके, ये डिफरेंस है ENERGY और वर्क का। हमारे अंदर कैपेसिटी है काम करने की, इसे क्या बोला जाता है? ENERGY। और वो काम करते करते आपने कितनी ENERGY लूज कर दी, वो होता है वर्क डन, वो होता है वर्क डन। समझ में आ रहा है? अब वर्क डन हो गया। अब मुझे ये बताइए, आपके अंदर अगर ENERGY होगी, आपके अंदर अगर ENERGY है तभी तो आप फोर्स अप्लाई करोगे ना बॉडी के ऊपर। अगर आपके अंदर ENERGY है तो आप क्या करोगे? आप बॉडी के ऊपर फोर्स अप्लाई करोगे। फोर्स अप्लाई करोगे तो बॉडी क्या होगी? अपने जगह से डिस्प्लेस होगी। अगर आप फोर्स लगाते हो और बॉडी डिस्प्लेस ही नहीं होती है, है ना, तो उसका कोई मतलब होगा क्या? नहीं। अगर आपके बॉडी के अंदर ENERGY है तभी आप चीजों को क्या कर सकते हो? उठा सकते हो, धक्का दे सकते हो। ओके, मतलब ENERGY, ENERGY से तुम क्या कर सकते हो? बॉडी के ऊपर फोर्स अप्लाई कर सकते हो, उनको धक्का दे सकते हो। ओके, तो energy lost by the system, energy lost by the system is equal to work done, is equal to work done. और वर्क डन कब होगा? आपके अंदर की ENERGY का यूज करके आप क्या करोगे? बॉडी के ऊपर फोर्स अप्लाई करोगे। और फोर्स अप्लाई करने से क्या होगा? फोर्स अप्लाई करने से बॉडी के अंदर डिस्प्लेसमेंट होगा। ओके, ये डिफरेंस है, ये डिफरेंस है ENERGY का फो-, ENERGY का वर्क से और वर्क का फोर्स से। इस तरीके से अलग-अलग तीनों ही कंसेप्ट जो है अलग-अलग है। इस, इस प्रकार से तीनों ही चीजें जो है वो अलग-अलग आपको नजर आती है। ओके, ये अलग चीज है, ये अलग चीज है, फोर्स जो है वो अलग चीज है, है ना। Energy lost by the system, ENERGY लेकिन जो सिस्टम ने लॉस्ट कर दी वो अलग है, और जो सिस्टम लॉस करता है उसी से बनता है वर्क डन। और वर्क डन अगर हो रहा है तो कहीं ना कहीं पे फोर्स अप्लाई हो रहा है और उसकी वजह से डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। ओके, तो ऐसा थोड़ा थोड़ा माइन्यूट माइन्यूट डिफरेंस आपको हर जगह पे नजर आएगा, ENERGY का वर्क से, वर्क का फोर्स से।
चलिए अब इनका क्या कहना है, आप यहाँ पे मार्क कर लीजिएगा सब लोग, ये जो है यहाँ पे आपको मार्क कर लीजिएगा। देखो when a child, when a child pulls a toy, pulls a toy cart, force is applied along the direction of the string, है ना, फोर्स कहीं और लग रहा है। इनका कहना है कि ये जो छोटा बच्चा है, ये जो छोटी सी लड़की है, ये फोर्स अप्लाई कर रही है, लेकिन ये किसी और डायरेक्शन में फोर्स एक्ट हो रहा है और जो डिस्प्लेसमेंट है बॉडी का वो कहीं पे और हो रहा है, ठीक है ना। यहाँ पे देखो, force is applied along the direction of the string while the cart is pull along the horizontal surface, ठीक है ना। देखो हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। In this case, in order to calculate the amount of work done, okay, in order to calculate the amount of work done, we have to convert the applied force. In order to calculate the amount of work done, अगर आप ऐसे केस में, मतलब जहां पे वर्क तो हो रहा है लेकिन फोर्स की डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है, तो आप क्या कर सकते हो, we have to convert the applied force into the force acting along the direction of the displacement. तो हमें करना क्या है, हमें पता है कि फोर्स तो ये है, तो हमें ये देखना है कि डिस्प्लेसमेंट, ये देखो ये हो रहा है डिस्प्लेसमेंट, तो हमें डिस्प्लेसमेंट के अलोंग फोर्स कितना एक्ट हो रहा है वो हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा, तब जाकर के हमें ये मिलेगा कि कितना वर्क डन हुआ है। ओके, तो यहां पे मार्क कर लीजिए, we have to convert the applied force into the force acting, force acting along the direction of the displacement. Displacement के अलोंग जो फोर्स एक्ट हो रहा है वो देखो, ऐसा आपको बोला गया है यार, ठीक है ना। चलो यहाँ पे वही बातें बोली गई है। देखो यहां पर एक ब्लॉक है और ये ब्लॉक जो है इसके ऊपर फोर्स लगाया गया, ओके, लेकिन डिस्प्लेसमेंट तो यहाँ पे हो रहा है। तो हमने क्या किया, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट इनके बीच में एंगल कितना है वो हमने देख लिया। हमने बोला थीटा इतना एंगल है। अब थीटा की वैल्यू हो सकती है थर्टी हो, सिक्सटी हो, फोर्टी फाइव हो, ट्वेंटी हो, जो भी हो। ओके, तो हमने बोला कि एंगल कितना है पहले वो देख लो। बाद में देखिए ये हो रहा है डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में, तो हमें क्या निकालना है, एफ वन, मतलब डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन में कौन सा फोर्स एक्ट हो रहा है वो हमें देखना है, हमें देखना है एफ वन। ओके, अब देखिए कॉस थीटा, कॉस थीटा क्या होता है, है ना, कॉस थीटा, कॉस थीटा क्या होता है, adjacent side upon hypotenuse. Okay, तो ये जो है एफ वन, एफ वन क्या है, एडजेसेंट साइड है, और हाइपोटेनस क्या है, हाइपोटेनस है एक्चुअल फोर्स, एक्चुअल फोर्स जो बॉडी के ऊपर हम एक्सर्ट कर रहे हैं। ओके, तो ये देखो, ये है बेस और ये है हाइपोटेनस। ओके, और जो ये जो बेस है वो क्या है, एफ वन, मतलब ऐसा फोर्स जो डिस्प्लेसमेंट के अलोंग एक्ट हो रहा हो। ओके, तो एफ वन की वैल्यू क्या हो गई, तो एफ वन की वैल्यू हो गई एफ को इधर डिवीजन में है, इधर लेके आओ, तो ये बन जाएगा एफ कॉस थीटा। ये डिवीजन में है, इधर मल्टीप्लाई हो गया तो क्या बन गया, एफ कॉस थीटा बन गया, है ना। F one is equal to F cos theta, F one is equal to F cos theta, समझ में आ रहा है। F one is equal to क्या बन गया, एफ कॉस थीटा बन चुका है। ओके, हम्म, हाँ, एफ वन की वैल्यू तो अपने पास में आ गई। तो अपने को करना क्या है अभी, हमें पता है वर्क का फॉर्मूला क्या है, हमें पता है वर्क का फॉर्मूला है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। लेकिन अभी हमें पता है कि जो डिस्प्लेसमेंट के अलोंग जो फोर्स एक्ट हो रहा है वो अलग फोर्स है। डिस्प्लेसमेंट के अलोंग जो फोर्स एक्ट हो रहा है वो क्या है, एफ, एफ वन। तो हमें पहले एफ वन की वैल्यू लेनी है। ओके, यहाँ पे हम एफ की वैल्यू नहीं ले सकते क्योंकि जो फोर्स है वो डिस्प्लेसमेंट के अलोंग पूरा का पूरा नहीं एक्ट हो रहा है, उसका एक कंपोनेंट जो है वो डिस्प्लेसमेंट के अलोंग एक्ट हो रहा है, और उसकी वैल्यू क्या है, उसकी वैल्यू है एफ कॉस थीटा। तो एफ की जगह पे आप क्या लिखोगे, एफ की जगह पे आप लिखोगे एफ कॉस थीटा, और यहाँ पे एस जो है डिस्प्लेसमेंट वाला वो आ जाएगा। ओके, तो आपके लिए वर्क का नया फॉर्मूला क्या बनता है, आपके लिए वर्क का नया फॉर्मूला बनता है work is equal to, work is equal to F dot S cos theta. क्या बनता है देखो, वर्क इज इक्वल टू आपके लिए बनता है एफ डॉट एस, यहाँ पे क्या आएगा cos theta, F dot eight, F dot S cos theta, ऐसी बात होती। ओके, अब यहाँ पे अपने को अलग-अलग एंगल यूज करने हैं, अपने को थीटा के अलग-अलग वैल्यूज, अ, यहाँ पे पुट करने हैं और हम चेक करेंगे कि कितना वर्क होता है। ओके, तो पहले बोला है कि पहले तुम जीरो डिग्री, अ, पुट करके देखो, फिर बोला है कि नाइन्टी डिग्री पुट करके देखो, फिर बोला है कि वन एटी डिग्री पुट करके देखो, अलग-अलग वैल्यूज तुम पुट करके देखो, ऐसा आपको बोला गया है, ऐसा आपको बोला गया है। चलिए इसको पुट करके रख कर, पुट करके देखते हैं कि क्या क्या हो रहा है। देखो, अगर मैं थीटा की वैल्यू जीरो रखता हूं, थीटा की वैल्यू क्या रखता हूँ मैं, जीरो रखता हूँ। थीटा की वैल्यू क्या रखता हूँ, जीरो। अब देखो क्या होगा, तो क्या होगा, work is equal to F dot S cos theta, F dot S, F dot S cos theta. तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं एफ लिखता हूँ, यहाँ पे एस लिखता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ मैं कॉस जीरो। तो यहाँ पे जो कॉस जीरो है उसकी वैल्यू क्या हो गई भाई, उसकी वैल्यू हो गई वन। कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। ओके, तो यहाँ पे क्या आएगा, एफ डॉट एस, और कॉस जीरो की वैल्यू क्या आ गई, वन, मतलब यहाँ पे क्या आ गया, एफ डॉट एस। इसका मतलब ये है कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट इसमें कोई एंगल ही नहीं है। ओके, मतलब फोर्स अगर इधर एक्ट हो रहा है तो डिस्प्लेसमेंट भी इधर एक्ट हो रहा है, दोनों के बीच में यहाँ पे कोई एंगल नहीं है, कोई एंगल नहीं है, मतलब थीटा की वैल्यू क्या हो गई यहाँ पे, जीरो डिग्री, इतनी वैल्यू हो चुकी है फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्शन में। ओके, तो ये हो गई पहली केस। दूसरी केस देखो, दूसरी केस हम बोलते हैं थीटा की वैल्यू 90 ले लो, तो क्या होगा देखो जरा, थीटा की वैल्यू 90 लेने के बाद में क्या होगा, देखो वर्क की वैल्यू क्या आती है, वर्क होता है F dot S cos theta, F dot S cos theta. Okay, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ फोर्स, यहाँ पे डॉट, यहाँ पे एस, यहाँ पे मैं लिखता हूँ कॉस 90, कॉस 90। लेकिन आप लोगों को पता होगा कि कॉस 90 की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, जीरो। इसका मतलब ये जो पूरी टर्म है वो जीरो आ जाएगी और वर्क कितना हो जाएगा, जीरो। ओके, मतलब फोर्स अगर इधर एक्ट हो रहा है और डिस्प्लेसमेंट अगर इधर एक्ट हो रहा है तो दोनों में एंगल कितना बन गया, 90 डिग्री बन गया। थीटा की वैल्यू 90 बन गई। तो थीटा की वैल्यू अगर 90 बनती है उस केस में वर्क डन होगा ही नहीं। फोर्स और डिस्प्लेसमेंट इन दोनों में जो एंगल है वो एंगल अगर 90 डिग्री का है तो वहां पे वर्क डन होगा ही नहीं, वहां पे माना ही नहीं जाएगा कि वर्क डन हुआ है, राइट। इसके बाद हम क्या करते हैं, इसके बाद हम, हम लेते हैं थीटा की वैल्यू 180 डिग्री लेते हैं, 180 डिग्री, और अभी हम वर्क को कैलकुलेट करते हैं। देखो भाई कितना होगा, work is equal to F dot S cos 180। लेकिन कॉस 180 की जो वैल्यू है उसकी वैल्यू है माइनस वन। ओके, तो यहाँ पे जो वर्क होगा तो यहाँ पे आएगा एफ डॉट एस और ये माइनस वन, तो यहाँ पे क्या आने वाला है देखो जरा, यहाँ पे आएगा माइनस साइन, यहाँ पे आएगा एफ डॉट एस, यहाँ पे आएगा एफ डॉट एस। समझ में आ रहा है?
ऐसी बात, ऐसी बात है। Okay, F minus F dot S, इसका मतलब ये हुआ कि फोर्स जो है इधर एक्ट हो रहा है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट जो है वो इधर एक्ट हो रहा है विपरीत दिशाओं में। मतलब अगर फोर्स इधर एक्ट हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट इधर एक्ट होगा, मतलब दोनों ही विपरीत दिशाओं में एक्ट हो रहे हैं, इधर फोर्स इधर डिस्प्लेसमेंट, तो दोनों में एंगल कितना हो गया, दोनों में एंगल कितना हो गया 180 डिग्री। ऐसे केस में जो वर्क डन होगा वो कैसा होगा, निगेटिव वर्क डन। यहाँ पे वर्क डन कैसा होगा, निगेटिव वर्क डन यहाँ पे हो रहा है। क्या हो रहा है यहाँ पे, निगेटिव वर्क डन हो रहा है, ऐसी बात है ना। यही आपको दिया गया है, बुक में भी आपको यही समझाया गया है। पहले आपको जीरो बोला है, वहां पे वर्क कितना हुआ, थीटा की वैल्यू जीरो बोली है, वहां पे work is equal to F into S. जिस डायरेक्शन में फोर्स है उसी डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हुआ है। दूसरे वाले केस में थीटा की वैल्यू 90 बोली गई है, तो वहां पे कॉस 90 की वैल्यू जीरो आई है, वर्क कितना हुआ है जीरो। मतलब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक दूसरे के साथ में 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं, तो उस केस में वर्क डन होगा ही नहीं। उसके बाद 180 डिग्री माइनस वन, तो यहाँ पे work is equal to minus F dot S, minus F dot S. इस केस में जो वर्क डन होगा कैसा होगा, निगेटिव वर्क डन होने वाला है, निगेटिव वर्क डन यहाँ पे होने वाला है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट इसमें अगर एंगल 180 डिग्री का है तो उस केस में वर्क डन कैसा होगा, निगेटिव। मतलब फोर्स इधर लग रहा है और डिस्प्लेसमेंट इधर हो रहा है, राइट। ऐसे केस में निगेटिव वर्क माना जाएगा। तो आप बोलोगे सर ऐसा कैसे हो सकता है कि फोर्स इधर लग रहा है और डिस्प्लेसमेंट इधर हो रहा है, ऐसा कोई एग्जाम्पल हो सकता है? बिल्कुल हम देखेंगे एग्जाम्पल। देखिए जैसा ये बॉटल है, अब ये बॉटल मैंने नीचे रखी है तो मैं उसको उठा रहा हूं, जो फोर्स मैं लगा रहा हूं वो फोर्स एक्ट हो रहा है अपवर्ड और डिस्प्लेसमेंट भी कैसा हो रहा है अपवर्ड। लेकिन जो फोर्स ग्रेविटेशन का फोर्स है, वो जो फोर्स है वो डाउनवर्ड एक्ट हो रहा है। ग्रेविटेशन का फोर्स डाउनवर्ड एक्ट हो रहा है और डिस्प्लेसमेंट हो रहा है ऊपर। मतलब ग्रेविटी के सेंस में अगर मैं बात करूं, अगर मैं ग्रेविटी के सेंस में बात करूं तो उस केस में वर्क डन कैसा होने वाला है, निगेटिव वर्क डन होने वाला है। ओके, मतलब मेरे सेंस में अगर मैं बात करूं तो वर्क डन पॉजिटिव हो गया, क्योंकि मैं ऊपर लेके जा रहा था बॉडी को, मैं फोर्स ऊपर अप्लाई कर रहा था, बॉडी भी ऊपर जा रही थी, लेकिन ग्रेविटी का जो फोर्स है वो डाउनवर्ड एक्ट हो रहा था और डिस्प्लेसमेंट ऊपर हो रही थी, ऐसी बात। तो उस केस में ग्रेविटी के सेंस में जो वर्क डन हुआ है वो निगेटिव वर्क डन हुआ है।
ओके, अगला पार्ट देखते हैं। ये तो हमने देख लिया पूरा, ये भी हमने देख लिया। अब देखो क्या बोले, यूनिट की बात हो रही है कि यूनिट कौन सा होता है ऐसा सिस्टम में, वर्क का क्या यूनिट है, ENERGY का क्या यूनिट है और बाकी चीजों का क्या यूनिट है। अब देखो work is equal to force into displacement. In ऐसा सिस्टम the unit of force is newton. Okay, ऐसा सिस्टम में जो फोर्स का यूनिट होगा उसको हम क्या बोलते हैं, न्यूटन बोलते हैं। न्यूटन में, न्यूटन में मेजर किया जाता है फोर्स ऐसा सिस्टम में, and the unit of displacement is metre. Definitely length को अगर मेजर करना है ऐसा सिस्टम में तो हम मीटर की बात करेंगे। Okay, thus the unit of force is newton into metre. Okay, यहाँ पे आप देख पा रहे हो thus the unit of, yes, unit of, देखिए यहाँ पे शायद गलत हो गया है, यूनिट ऑफ यहाँ पे कर लीजिए आप unit of work, unit of work, work का यूनिट क्या हो गया, न्यूटन मीटर हो गया। This is called joule. Newton metre, 1 newton अगर आप करोगे, 1 न्यूटन को अगर आप 1 मीटर से मल्टीप्लाई करोगे तो मुझे आपको क्या मिलने वाला है, 1 जूल, इतनी आपको ENERGY मिलने वाली है। 1 joule. If force of 1 newton displaces an object through 1 metre in the direction of the force, the amount of work done on the object is 1 joule. तो यहाँ पे आप मार्क कर लीजिए कि यहाँ पे ये 1 जूल का डेफिनेशन आपको दिख रहा है। ये देखिए, ये है 1 जूल, 1 जूल का आपको डेफिनेशन यहाँ पे दिख रहा है। If a force of 1 newton, 1 newton का फोर्स लगा और उससे डिस्प्लेसमेंट जो हुआ है ऑब्जेक्ट का, ऑब्जेक्ट का जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है वो कितना हुआ है, 1 मीटर का डिस्प्लेसमेंट हुआ है। और कहाँ पे हो रहा है, कहाँ पे हुआ है, in the direction of the force, force के डायरेक्शन में बॉडी का डिस्प्लेसमेंट हुआ है। समझ में आ रहा है आपको? The amount of work done on the object, तो कितना हुआ है amount of work done, 1 joule. कितना हुआ है, 1 joule. 1 joule is equal to 1 newton into 1 metre, ऐसी बात हो रही है, है ना। 1 joule is equal to 1 newton into 1 metre. ये हो गया भाई तुम्हारा जूल का concept. In CGS system the unit of force is dyne and that of displacement is centimetre. अगर मैं सीजीएस सिस्टम की बात करूं तो सीजीएस सिस्टम में जो आपका फोर्स होगा, फोर्स को डाइन में मेजर किया जाएगा और डिस्प्लेसमेंट को सेंटीमीटर में मेजर किया जाएगा। एसआई सिस्टम में फोर्स का यूनिट डाइन और डिस्प्लेसमेंट का यूनिट सेंटीमीटर इसको दिया देखा जाएगा। Thus the unit of work done in dyne centimetre, है ना। सीजीएस सिस्टम में अगर मैं बात करूं तो मुझे क्या मिलेगा, डाइन इंटू सेंटीमीटर मिलेगा। पहले मुझे क्या मिल रहा था, न्यूटन इंटू मीटर मिल रहा था, अभी मुझे मिल रहा है dyne into centimetre. This is called erg. इसे क्या बोला जाता है, अर्ज। मतलब जूल, जूल का छोटा भाई क्या है, अर्ज।
जूल ये बड़ा भाई मतलब ऐसा सिस्टम वाला भाई है, और अर्ज जो है वो छोटा भाई मतलब सीजीएस वाला भाई। Okay, SI system CGS, CGS का मतलब होता है centimetre, gram and second. C for centimetre, G for gram, S for centimetre, S for second, right. और एसआई सिस्टम को हम एम के एस सिस्टम बोलते हैं, M के एस। ओके, एम के एस बोला जाता है, मतलब वहाँ पे आएगा मीटर, किलोग्राम एंड सेकेंड, ऐसा वहाँ पे होता है। ये बड़े, ये बड़े भाई की बात हो रही है, बड़े भाई, बड़ा भाई का नाम क्या है? जूल। छोटे भाई का नाम क्या है? अर्ज। बड़े भाई में क्या लिखा जाता है? न्यूटन मीटर लिखा जाता है। छोटे भाई में क्या लिखा जाता है? डाइन सेंटीमीटर लिखा जाता है। If the force of one dyne displaces, displaces an object through 1 centimeter in the direction of the force, the amount of work done is 1 erg. 1 erg का मतलब क्या होता है? 1 dyne into 1 centimeter. 1 joule का मतलब क्या होता है? 1 newton into 1 meter. 1 erg का मतलब क्या होता है? 1 dyne into 1 centimeter. Okay, अब ये कन्वर्जन है। कन्वर्जन देखो, 1 न्यूटन का मतलब होता है ten to the power five dyne और 1 मीटर का मतलब होता है ten to the power 2 centimetre. Okay, तो 1 joule is equal to 1 newton into 1 metre. लेकिन न्यूटन का मतलब होता है ten to the power five dyne और मीटर का मतलब होता है ten to the power 2 centimetre. तो 1 जूल इज इक्वल टू हो गया ten to the power seven dyne centimetre या फिर ten to the power seven erg. देखिए मैं आपको लिख के देता हूँ, देखिए 1 जूल आपको मैं लिख के देता हूँ, देखो जरा, 1 जूल, 1 जूल की बात करूँ तो यहाँ पे आता है 1 newton, 1 newton multiplied by 1 metre. Okay, 1 newton into 1 metre, ऐसी बात हो रही है। लेकिन आपको पता होगा कि 1 न्यूटन का मतलब होता है ten to the power five dyne multiplied by ten to the power five dyne और यहाँ पे आता है 1 मीटर मतलब ten to the power 2 centimetre. तो अगर हम एडिशन करूँ तो ये क्या मिलेगा मुझे, ten to the power five multiplied by ten to the power 2 और यहाँ पे क्या आएगा, dyne into centimetre, dyne centimetre. तो यहाँ पे क्या आएगा, ten to the power seven dyne centimetre. लेकिन आपको पता होगा 1 डाइन इंटू सेंटीमीटर है ना, ये क्या हो गया, 1 डाइन इंटू सेंटीमीटर। इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है अर्ज। ये जो पूरी टर्म है इसका मतलब होता है अर्ज। तो यहाँ पे क्या आएगा, अर्ज। ओके, इसका मतलब ये हुआ 1 जूल ये ten to the power seven erg इसके बराबर होता है। ओके, 1 जूल जो होता है वो ten to the power seven erg इसके बराबर होता है। चलिए आपको समझ में आ गया होगा पूरा।
आगे बात करते हैं, आगे क्या क्या है, आगे बहुत कुछ है, नेवर एंडिंग टॉपिक है। अब देखिए यहाँ पे बात हो रही है positive negative and zero work की, positive negative and zero work, तो ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है। देखिए आपने फोर्स लगाया और बॉडी अपनी जगह पर ही है, तो जो वर्क डन हो जाएगा वो जीरो वर्क डन हो जाएगा। ओके, आपने फोर्स लगाया और बॉडी का जो डिस्प्लेसमेंट है वो फोर्स के डायरेक्शन में ही हो रहा है, तो वहां पे पॉजिटिव वर्क डन हो जाएगा। आपने फोर्स लगाया लेकिन बॉडी का डिस्प्लेसमेंट फोर्स के डायरेक्शन के अपोजिट है, तो वहां पे निगेटिव वर्क डन हो जाएगा। ओके, जैसे मतलब आप स्विमिंग, आप बोट, बोट चला रहे हो पानी के ऊपर और आप क्या कर रहे हो, वहां पे जो एक पेडल की तरह एक चीज़ होती है, आप क्या कर रहे हो उससे पानी को पीछे धक्का दे रहे हो। आप पानी को पीछे धक्का दोगे, जो बोट है वो आगे जाएगी। पानी को आप क्या दोगे, पीछे धक्का दोगे, बोट जो है आगे जाएगी। मतलब फोर्स आप अलग डायरेक्शन में लगा रहे हो और डिस्प्लेसमेंट अलग डायरेक्शन में हो रहा है, मतलब फोर्स इधर एक्ट हो रहा है और डिस्प्लेसमेंट इधर, मतलब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट इसमें कितना एंगल हो गया, 180 डिग्री का एंगल हो गया। इसकी वजह से जो वर्क डन है वो निगेटिव माना जाएगा, है ना। देखिए सारी चीजें यहाँ पे दी गई है। When the force and the displacement are in the same direction, theta 0, work done is positive. When the force and the displacement are in opposite direction, theta 180 degree, the work done by the force is negative. When the applied force does not cause any displacement, when the force and the displacement are perpendicular to each other, दो केसेस है, आपने धक्का दिया और बॉडी का डिस्प्लेसमेंट हुआ ही नहीं, तो वहां पे वर्क डन जीरो माना जाएगा। दूसरी केस है कि आपने फोर्स लगाया, आपने फोर्स इधर लगाया, डिस्प्लेसमेंट इधर हो रहा है, मतलब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों में एंगल कितना हो गया, 90 डिग्री। इस केस में भी वर्क डन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा वर्क डन। इस केस में भी, इस केस में भी वर्क डन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ओके, चलिए यहाँ पर फिर से एक एक्टिविटी आपको दी गई है, ये भी शायद पॉजिटिव निगेटिव वर्क डन के लिए ही आपको दी गई है कि मतलब एक ग्लास लिया है, ग्लास को नीचे से एक होल किया है, फिर वहाँ पे एक आपको एक कोई बॉल की तरह जो चीज़ है वो इंसर्ट की गई है और फिर इसको थ्रेड के ज़रिए यहाँ पे ये छोड़ा गया है, यहाँ पे थ्रेड के ज़रिए इसको छोड़ा गया है और यहाँ पे एक छोटा सा नट है। ओके, तो आप देख पा रहे हो कि हो सकता है यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट हो जाए, है ना, थोड़ा सा यहाँ पे फ्रिक्शन होगा लेकिन इसकी वजह से यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। बाद में क्या किया है, यहाँ पे एक स्केल लगाई गई है, है ना, यहाँ पे स्केल लगाई गई है और उसके बाद थ्रेड को उसके ऊपर छोड़ा गया है, तो वहाँ पे क्या हो गया, फ्रिक्शन हो गया, तो ये कप को नहीं खींच पा रहा है। ओके, एक्स एक्टिविटी है। और बाद में फिर से दोनों तरफ, मतलब यहाँ पर भी पहले एक तरफ से ही फोर्स अप्लाई किया जा रहा था, फिर बाद में दोनों तरफ से फोर्स अप्लाई किया गया। यहाँ पर भी एक नट आपको दिख रहा है, यहाँ पर भी आपको नट दिख रहा है। अब दोनों ही तरफ से इक्वल अगर फोर्स लग रहे हैं तो उस केस में भी डिस्प्लेसमेंट वहाँ पे नहीं दिखेगा आपको, ऐसी बात। हम्म, ओके, तो यहाँ पे positive, negative and zero work की बात की जा रही है। अगर बॉडी का डिस्प्लेसमेंट हुआ ही नहीं तो वहाँ पे वर्क डन जीरो माना जाएगा। अगर फोर्स के डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हुआ है तो उसे पॉजिटिव वर्क डन माना जाएगा, और फोर्स के डायरेक्शन के अपोजिट अगर डिस्प्लेसमेंट है तो उसे नेगेटिव वर्क माना जाएगा। Okay, suppose an artificial satellite is moving around the earth in a circular orbit. As the gravitational force acting on a satellite along the radius of the circle and its displacement along the tangent to the circle are perpendicular to the each other, are perpendicular to each other, the work done by the gravitational force is zero. चलिए इसको समझते हैं। अभी ये जो पैराग्राफ के अंदर जो चीज़ आपको बताई गई है इसको हम समझने की कोशिश करते हैं कि ये क्या बताना चाहते हैं। इनका कहना है कि मान लो ये है आपकी मदर अर्थ, यहाँ पे हमारी अर्थ है, और जो सैटेलाइट है इसके चक्कर लगा रहा है, सैटेलाइट जो है इसके चक्कर लगा रहा है, सैटेलाइट जो है इसके चक्कर लगा रहा है। अब इनका कहना क्या है कि अगर मैं यहाँ पे, यहाँ पे मेरा सैटेलाइट है तो उसकी जो डायरेक्शन है वो इस तरीके से है, ये इनसाइड आ रही है, ग्रेविटेशनल फोर्स की जो डायरेक्शन है वो अंदर की तरफ आ रही है। बाद में अगर मैं देखूँ इस पोजीशन पे अगर मैं डिस्प्लेसमेंट की बात करूँ तो जो डिस्प्लेसमेंट है वो ऐसा एक्ट हो रहा है यहाँ, है ना। मतलब ये देखो, ये ग्रेविटेशनल फोर्स अंदर एक्ट हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट जो है, डिस्प्लेसमेंट की जो डायरेक्शन है वो कैसी है, along the tangent at the point to the curve. ये जो पाथ है इसकी, ये जो ऑर्बिट है, तो ऑर्बिट के पाथ को टेंजेंट रहेगी उसके डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन, उसके डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन। तो ये देखो, ये हो रहा है भाई आपका डिस्प्लेसमेंट, और ये जो है ये है आपका फोर्स, ये फोर्स है, ये आपका डिस्प्लेसमेंट। आ रहा है समझ में? इधर आपका फोर्स एक्ट हो रहा है, उधर आपका डिस्प्लेसमेंट एक्ट हो रहा है। तो अगर मैं वर्क की बात करूँ, अगर मैं वर्क की बात करूँ तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे आएगा फोर्स, यहाँ पे आएगा डिस्प्लेसमेंट और यहाँ पे आएगा कॉस थीटा। लेकिन आप देख पा रहे हो तो यहाँ पे एफ डॉट एस यहाँ पे आएगा एफ डॉट एस और यहाँ पे आएगा कॉस 90, यहाँ पे क्या आएगा कॉस 90, है ना, कॉस 90, क्योंकि दोनों में एंगल कितना बन रहा है, 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। कॉस 90 की जो वैल्यू आती है वो जीरो, तो जो वर्क है वो कितना आ रहा है भाई, जीरो आ रहा है। ENERGY के बारे में मैंने आपको थोड़ी सी जानकारी पहले ही स्टार्टिंग में ही वीडियो में दे दी थी, लेकिन बुक में क्या दिया गया है अलग वो भी हम देख लेते हैं। देखिए ENERGY के बारे में बात की गई है, व्हाई डज इट हैपन, ये क्यों होता है ऐसा आपको पूछा गया है। If a pot having a plant is kept in a dark the plant languishes, ऐसा होता क्यों है, राइट। किसी आपको कोई प्लांट अगर आपने, अ, पॉट में लगाया है और आपने उसको डार्क में रख दिया तो वहाँ पे क्या हो जाता, वो उसकी जो, उसकी जो लीफ है, मतलब डेफिनेटली उसकी जो लाइफ है वो ख़त्म होने वाली है, क्योंकि आपने उसको सनलाइट दिया ही नहीं है, right. On increasing the volume of music system और TV beyond a limit the vessel in the house start vibrating. Music system हो सकता है कि आपके घर में आप बहुत ज़ोर से गाना बजा रहे हो, या फिर आपके सराउंडिंग में कोई, अ, पार्टी हॉल है, फंक्शन का हॉल है, वहाँ पे फंक्शन चल रहा हो, बहुत ज़्यादा नॉइस हो वहाँ पे, तो घर के अंदर जो ग्लास की चीज़ें हैं वो वाइब्रेट होना शुरू कर देती है, right. Collecting sunlight on a paper with the help of convex lens burns the paper. ये आपने बहुत बार किया होगा कि हम क्या करते हैं, मैग्नीफाइंग ग्लास लेते हैं, उसके ऊपर सनलाइट गिरती है और वो क्या करता है, सनलाइट को कॉन्वर्स करता है एक पॉइंट पे, और अगर पेपर रखा हुआ है तो एकदम से वो पेपर बर्न होने, बर्न होना स्टार्ट हो जाता है। ये भी आपने एक्टिविटी बहुत बार करी होगी या फिर देखी होगी। The capacity of body to perform work is called the ENERGY, है ना। बॉडी की काम करने की क्षमता, उसी को क्या बोला जाता है, ENERGY बोला जाता है। Capacity of a body to perform work is called ENERGY. The units of work and ENERGY are the same. मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, स्टार्टिंग में मैंने आपको लिख के दिया है कि ENERGY lost by the system. आपने आलू की सब्जी और रोटी खाई, आपकी ENERGY कितनी हो गई, 1000 कैलोरीज। उसके बाद में आपने काम किया तो आपकी 200 कैलोरी खत्म हो गई। ओके, मतलब जितनी आपकी कैलोरी खत्म हो गई उतना ही क्या हुआ है, वर्क डन हुआ है। तो वर्क को भी आप उसी यूनिट में काउंट करोगे, है ना। 1000 आपके पास में कैलोरीज थी, उसमें से 200 खर्च हो गई, तो काम कितना हुआ, 200 कैलोरीज। तो कैलोरी का यूनिट तो दोनों तरफ सेम ही है। ENERGY lost by the system is equal to work done, इसलिए ENERGY और वर्क जो है वो कन्वर्टेबल है, है ना, वो कन्वर्ट हो जाते हैं एक दूसरे के अंदर, इसलिए दोनों का यूनिट जो होता है वो सेम होता है। तो ऐसा यूनिट, the unit in ऐसा सिस्टम इज जूल। वर्क का जो यूनिट होता है, है ना, वर्क का जो यूनिट होता है, ENERGY का जो यूनिट होता है, उस, वो क्या होता है, जूल होता है। सिस्टम कौन सी, ऐसा सिस्टम। बड़े भाई के सिस्टम में जो यूनिट होता है ENERGY का वो क्या होता है, जूल होता है। While that in CGS system it is erg.
वर्क का जो यूनिट होता है सीजीएस सिस्टम में, है ना, बड़ा भाई कौन सा एसआई सिस्टम, छोटा भाई कौन सा सीजीएस सिस्टम। एसआई सिस्टम को हम एमकेएस सिस्टम भी बोलते हैं, राइट। तो एसआई वाले में ENERGY का यूनिट जूल और सीजीएस वाले में ENERGY का यूनिट क्या होता है, अर्ज होता है। You have learn that ENERGY exist in a various form like mechanical, heat, light, sound, electromagnetic, chemical, nuclear and solar. ENERGY के अलग अलग फॉर्म होते हैं। कौन सा होता है? मैकेनिकल होता है, हीट होता है, लाइट होता है, साउंड होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, केमिकल, न्यूक्लियर, सोलर। ये अलग अलग क्या है, फॉर्म्स है ENERGY के। In this chapter we are going to study two forms of mechanical ENERGY, potential ENERGY and kinetic ENERGY. अभी हम क्या मैकेनिकल ENERGY के दो फॉर्म पढ़ने वाले हैं, एक है काइनेटिक, एक है पोटेंशियल। ये मैकेनिकल ENERGY होता क्या है, है ना। तो मैं आपको एक जनरल एग्जांपल देता हूँ जो आप इजीली आप रिलेट कर पाओगे। देखिए, आप एक सिस्टम हो, राइट, आप एक सिस्टम हो, इसमें कई सारे बॉडी पार्ट्स है, है ना। आपके ये लिम्स है, राइट, ये आपके हाथ है, उसके बाद में पैर है, आपके अंदर अलग-अलग सिस्टम है, ओके। आप देखिए, आप ऐसे खड़े हो, आप ऐसे खड़े हो मतलब आप अपने कंफर्ट जोन में खड़े हो। तो मैं बोलता हूँ आप अपने हाथ उठाइए इस प्रकार से, ये आपने, ये अपने हाथ आप ऐसे उठाइए, ओके। डेफिनेटली ये तो कोई आपका कंफर्ट जोन, ये तो आपका कंफर्ट जोन है ही नहीं। आप यहाँ पे दो मिनट रुकोगे, पाँच मिनट रुकोगे, उसके बाद में आपके जो हाथ है अपने आप नीचे आ जाएँगे। तो होता क्या है, एक सिस्टम होती है जो बहुत सारी चीज़ों से बनी हुई होती है, उसको अगर आपने उसके डिस्कम्फर्ट जोन में डाल दिया, राइट, जैसे कि आप यहाँ पे थे कंफर्ट जोन में और किसी ने आपको बोला कि हैंड रेस कीजिए, तो आपने क्या किया, आपके हैंड रेस कर दिया। आपको टीचर ने पनिशमेंट कर दी कि अपने आप अपने हैंड रेस करो और खड़े रहो, तो ये आपके लिए डिस्कम्फर्ट पोजीशन है। अगर आपके लिए कंफर्ट होता तो टीचर कभी आपको ऐसे पनिशमेंट करता ही नहीं। तो ये आपके लिए क्या हो गई, पनिशमेंट। इस पनिशमेंट में आप क्या, जैसे आप हाथ उठाओगे तो यहाँ पे आपको थोड़ा पेन जो है फील होना शुरू हो जाएगा। आपको थोड़ा फील होगा कि यहाँ पे मुझे क्या हो रहा है, पेन हो रहा है, आप उसको फील कर सकते हो एकदम से। तो होता क्या है, जब सिस्टम अपने डिस्कम्फर्ट जोन में आती है तो उसके अंदर क्या तैयार हो जाता है, उसके अंदर पोटेंशियल ENERGY जमा हो जाती है। अब मेरे हाथों में क्या हो गई, पोटेंशियल ENERGY स्टोर हो गई। अब मैं जैसे ही अपने हाथों को रिलीज करूंगा, जैसे मैं डिस्कम्फर्ट से कंफर्ट में आने की कोशिश करूंगा, राइट, डिस्कम्फर्ट से मैं कहाँ पे आ रहा हूँ, कंफर्ट में, तो होगा क्या, मेरी सारी पोटेंशियल ENERGY जो है वो काइनेटिक में कन्वर्ट हो जाएगी। देखो ये यहाँ पे मैं था, मतलब मैं मेरे डिस्कम्फर्ट पोजीशन में था जहाँ पे मेरे अंदर पोटेंशियल ENERGY जमा हो गई थी। यहाँ से मैं जैसे अपने हाथ को रिलीज करूंगा तो ये यहाँ से यहाँ पर आ जाएंगे, तो पोटेंशियल ENERGY सारी कन्वर्ट हो गई काइनेटिक के अंदर। तो सिस्टम, एक सिस्टम होती है जो बहुत सारे पार्ट से बनी हुई होती है, उसको अगर आप डिस्कम्फर्ट जोन में डालोगे तो उसके अंदर ENERGY स्टोर हो जाएगी। जैसे एक आर्चरी में आपने देखा होता है एरो होता है, है ना, जो उसका बो होता है, जो बो होता है उसके अंदर वो एक इलास्टिक थ्रेड होता है उसके अंदर का, और आप उसको खींचते हो तो वो कैसा अपने डिस्कम्फर्ट में आ गया, तो आपने उसको उसके थ्रेड को खींचा, डिस्कम्फर्ट में आ गया, अब उसके अंदर ENERGY स्टोर हो गई। अब आप जैसे ही उसको छोड़ोगे तो वो अपने डिस्कम्फर्ट से कंफर्ट में आएगा, तो वो ENERGY क्या करेगा, अपनी रिलीज कर देगा। आ रहा है समझ में? ऐसे काम होता है। तो ये जो ENERGY होती है इसी को क्या बोलते हैं, मैकेनिकल ENERGY। कंफर्ट डिस्कम्फर्ट वाली जो ENERGY हो गई वो क्या हो गई, मैकेनिकल ENERGY हो गई। तो इसके दो टाइप होते हैं, पोटेंशियल और काइनेटिक। अगर आप डिस्कम्फर्ट में हो तो ENERGY स्टोर हो गई पोटेंशियल, जैसे ही सिस्टम डिस्कम्फर्ट से कंफर्ट में आने की कोशिश करेगी तो सारी पोटेंशियल ENERGY काइनेटिक में कन्वर्ट हो जाएगी। ओके, ऐसी बात होती। Kinetic energy, what will happen in the following cases. क्या बोला है, a fast cricket ball strike the stump. अगर बहुत तेजी से, है ना, बहुत तेजी से 150 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बॉल आ रही है और वो स्टंप पे जाकर के लग गई, तो क्या हो जाएगा, एकदम से स्टंप टूट जाएगा, हो सकता है टूट जाए, हो सकता है कि वो वहाँ से निकल जाए जहाँ पे आपने उसको डिग करके रखा हुआ था। तो strike hits a coin on the carrom board, है ना, striker hits the coin on the carrom board. जो स्ट्राइकर होता है वो कैरम बोर्ड को, जो कॉइन होता है वो कैर वहाँ पे क्या करता है, उसको हिट करता है। वन मार्बल स्ट्राइक अनदर, है ना, गेम ऑफ मार्बल्स, है ना, ये भी आपको पता है कि जो कंचे, कंचे का जो गेम होता है उसमें हम कंचे मारते हैं, एक गोटी से दूसरी गोटी को मारते हैं और तो वो क्या हो जाती है, वो टकराती है और वो पहली वाली मोशन वाली जो गोटी होती है दूसरे को लगती है, एकदम से मोशन लगती है। बिलियार्ड गेम, बिलियार्ड अगर आपने गेम खेला होगा उसके अंदर भी आपको ये चीज़ें देखने को मिलेगी। From the above example we understand that when a moving object strike a stationary object, from the above example we understand that when a, uh, moving object strike a stationary object, stationary object moves, है ना, घूमने वाली जो बॉडी मोशन में है, है ना, मूविंग जो ऑब्जेक्ट होता है, मूविंग ऑब्जेक्ट जो होता है वो स्टेशनरी ऑब्जेक्ट को जाकर के लगता है। मूविंग ऑब्जेक्ट अगर स्टेशनरी ऑब्जेक्ट को जाकर के लगेगा तो बाद में क्या हो जाएगा, वो मोशन में आ जाएगा। तो stationary object moves, thus the moving object has some energy. Moving object के अंदर क्या होगी, सम ENERGY होगी। A part or of which it shares with the stationary object, thereby setting it in motion. The energy which an object has because of its motion is called the kinetic energy, है ना। ये ऑब्जेक्ट है और ये दूसरा ऑब्जेक्ट है, ये मोशन वाला जो ऑब्जेक्ट है वो इसको लगेगा स्टेशनरी वाले को, और स्टेशनरी वाला जो है वो मोशन में आएगा, स्टेशनरी वाला जो ऑब्जेक्ट है वो मोशन में आएगा, ठीक है ना। The energy which an object has because of its motion, mark करके रखिए, ये है definition. The energy, the energy which an object has because of its motion is called kinetic energy. Motion की वजह से जो ENERGY बॉडी के अंदर है उसे क्या बोला जाएगा, काइनेटिक ENERGY बोला जाएगा। तो work done by the force to displace a stationary object through a distance is called kinetic energy gain by the object. Okay, work done क्या बोला है, the work done by the force to displace a stationary object through a distance s is the kinetic energy gained by the object. Okay, force क्या करेगा, देखिए फोर्स है, फोर्स बॉडी के ऊपर लगा। अब जब फोर्स बॉडी के ऊपर लगता है तो बॉडी के ऊपर क्या होता है, वर्क डन होता है, बॉडी के अंदर डिस्प्लेसमेंट हमें देखने को मिलता है। तो फोर्स ने क्या किया, बॉडी के ऊपर वर्क डन किया, उसको डिस्प्लेस किया, और ये जो वर्क डन है जो आपने उसको ऊपर किया है, ये सारा वर्क डन किसके अंदर कन्वर्ट हो गया, काइनेटिक ENERGY के अंदर, है ना। यहाँ पर एक बॉडी थी, फोर्स आया, फोर्स आया बॉडी के ऊपर लगा, बॉडी के अं-, मतलब हमने क्या किया, बॉडी के ऊपर वर्क डन किया। तो जितना हम फोर्स से बॉडी के ऊपर वर्क डन कर रहे हैं तो वो सारा वर्क डन बॉडी के अंदर कन्वर्ट हो रहा है उसकी काइनेटिक ENERGY में। हम जो वर्क करते हैं बॉडी के ऊपर वो उसके अंदर ENERGY के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। यही बात यहाँ पे बताई गई है। जो काइनेटिक ENERGY है वो किसके बराबर है, बॉडी के ऊपर कितना वर्क डन हुआ, बॉडी के ऊपर कितना वर्क डन हुआ वो बॉडी के काइनेटिक ENERGY के बराबर है। Kinetic energy is equal to force into displacement. Kinetic energy is equal to force into displacement. Expression for kinetic energy. Kinetic energy के लिए हम क्या देखने वाले हैं, यहाँ पे एक्सप्रेशन देखने वाले हैं। काइनेटिक ENERGY के लिए हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे एक्सप्रेशन तैयार करने वाले हैं। Suppose a stationary object of mass m moves, है ना, बॉडी का मास कितना है m, तो ये का moves because of the applied force, है ना, बॉडी के ऊपर फोर्स एक्ट हुआ और बॉडी जो है वो मोशन में आ गई। लेकिन पहले ये जो बॉडी रेस्ट में थी, let u be the initial velocity, body की जो इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, u है, बॉडी की इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, u है। Let the applied force be F, this generates an acceleration a in an object and after time t the velocity of object becomes equal to v. Okay, the displacement during this time is s, the work done on the object W is equal to force into displacement. देखिए क्या बोला गया है कि यहां पर एक ऑब्जेक्ट था, यहां पर एक ऑब्जेक्ट था, ये है ऑब्जेक्ट आपका, ये रुका हुआ है, ये कैसा है, ये बेचारा रेस्ट में है, कोई इसको, ये कैसा है ऑब्जेक्ट रेस्ट में यहाँ पे रुका हुआ है, ये ऑब्जेक्ट है जो कैसा है, रेस्ट में, मतलब इसकी जो इनिशियल वेलोसिटी है वो जीरो है। बाद में इसके ऊपर क्या हुआ है, बाद में इसके ऊपर फोर्स अप्लाई हुआ। फोर्स अप्लाई होने के बाद थोड़े से टाइम इंटरवल के बाद, मतलब टी मान लीजिए टी की कुछ वैल्यू है, पाँच सेकंड, छः सेकंड, सात सेकंड, कुछ भी वैल्यू है, तो टी इतने समय के बाद में बॉडी की जो वेलोसिटी है वो कितनी बन गई, बॉडी की वेलोसिटी जो है वो v बन गई। कितनी बन गई, v। पहले कितनी थी, u, u की वैल्यू कितनी थी, जीरो, रुका हुआ था। फिर फोर्स अप्लाई हुआ तो थोड़े ही समय के बाद में बॉडी की वेलोसिटी जीरो से v बन गई, जीरो से v बन गई। यही यहाँ पे बोला गया है आपको। Suppose a stationary object of mass m move moves because of an applied force, let u be its initial velocity, u की value zero, let the applied force F, this generates an acceleration a in an object. इसके अंदर क्या हुआ, एक्सेलरेशन तैयार हुआ है, और एक्सेलरेशन तैयार होने से बॉडी की जो वेलोसिटी है वो v बन गई थोड़े समय के बाद में। The displacement during, during this time is s। कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ है, s इतना डिस्प्लेसमेंट हुआ है। The work done on the object, work done कितना होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। इतना क्या हुआ है वहां पे, वर्क डन हुआ है। Work is equal to force into displacement. Okay, body के ऊपर फोर्स अप्लाई हुआ, बॉडी ने डिस्प्लेसमेंट किया, पहले उसकी वेलोसिटी जीरो थी, बाद में उसकी वेलोसिटी v बन गई। पहले उसकी वेलोसिटी u कितनी थी, जीरो, बाद में कितनी हो गई, v हो गई, ऐसा हो गया। तो work is equal, work is equal to क्या हुआ, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। ऐसी दो बातें यहाँ पे हो गई। ओके, तो फोर्स की वैल्यू कितनी है, फोर्स की वैल्यू है मास इनटू एक्सेलरेशन, फोर्स की वैल्यू है मास इनटू एक्सेलरेशन, है ना। और एस की वैल्यू क्या है, एस की वैल्यू है U T plus half A T square. Okay, displacement कितना हुआ है, फॉर्मूला क्या है, U T plus half A T square. Initial velocity की वैल्यू जीरो हो गई, हाफ ए टी स्क्वायर, तो ये वैल्यू क्या हो गई यहाँ पे जीरो। आ रहा है समझ में, हाफ ए टी स्क्वायर। डिस्प्लेसमेंट आपको पता चल गया, यू की वैल्यू कितनी है, जीरो, यहाँ पे यू जीरो हो गया। बाद में बचा क्या कि एस किसके बराबर है, हाफ ए टी स्क्वायर के बराबर है, ऐसा हो गया, है ना। एस की वैल्यू भी आ गई आपके पास में और फोर्स की वैल्यू भी आ गई। तो इन दोनों ही वैल्यूज को, मतलब ये देखो, ये, ये यहाँ पर ये वैल्यू और ये वैल्यू, ए और वन और टू को आपको रखना है इसके अंदर। ये है आपका वन, ये है आपका टू, दोनों ही उठा करके यहाँ पे आपको रखने हैं वर्क के फॉर्मूले में। तो वर्क इज इक्वल टू क्या हुआ, mass into acceleration. Work is equal to क्या, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो फोर्स की वैल्यू क्या हो गई, मास इंटू एक्सेलरेशन। और डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू क्या है, डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू क्या है, डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू है हाफ ए टी स्क्वायर। डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू क्या है, हाफ ए टी स्क्वायर।
क्या है डिस्प्लेसमेंट की value? Half A T square. Okay, ये और ये, ये दोनों हमने कंबाइन करके, तो वर्क की वैल्यू क्या है? वर्क की वैल्यू हो गई one by two M A T square, ये बन गई आपकी वर्क की value one by two M A T square, ये वर्क की वैल्यू बन गई। इसमें आगे कुछ चेंजेस करेंगे हम, आगे हम इसके अंदर कुछ चेंजेस करेंगे। क्या बोला गया है? According to Newton's first law of motion, first law of motion, v is equal to क्या होता है? V is equal to होता है u plus A T. Okay, v की वैल्यू क्या हो गई? V की वैल्यू हो चुकी है u plus A T, right. लेकिन u तो जीरो है, मतलब v की वैल्यू क्या हो जाएगी? ए टी हो जाएगी। अगर v is equal to A T है तो v का स्क्वायर जो है वो ए टी के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। ओके, और आपको पता ही है यहाँ पे हमने क्या लिया है, यहाँ पे one by two M A T square, A, A और टी दोनों का होल ब्रैकेट का स्क्वायर है, लेकिन ए टी की जो वैल्यू है वो किसके बराबर है? वो तो v के बराबर है, मतलब वर्क कितना हो जाएगा? वर्क इज इक्वल टू हो जाएगा one by two M V square. समझ में आ रहा है कितना? We square. Okay, और हमने क्या बोला है, जो वर्क हुआ है बॉडी के ऊपर वो सारा का सारा वर्क किसमें कन्वर्ट हुआ है? बॉडी की ENERGY में, बॉडी के काइनेटिक ENERGY में। काइनेटिक ENERGY बॉडी के ऊपर एक्ट होने वाले वर्क के बराबर है, तो काइनेटिक ENERGY की value one by two M V square यहाँ पे हो जाएगी। जो काइनेटिक ENERGY की वैल्यू है वो कितनी बन जाएगी? हाफ एम वी स्क्वायर। ये हो गया भाई डेरिवेशन काइनेटिक ENERGY का, ये क्या हो गया? डेरिवेशन हो गया। अब देखेंगे पोटेंशियल ENERGY का डेरिवेशन। अब देखेंगे हम पोटेंशियल ENERGY का derivation, potential energy. Okay, potential energy का मतलब क्या होता है कि ENERGY store in an object because of its specific state और position is called potential energy. Body के, बॉडी के पोजीशन की वजह से उसके अंदर जो ENERGY है उसे बोला जाता है पोटेंशियल ENERGY. मान लीजिए कि मैं एक सिस्टम हूँ, ओके, मैंने क्या बोला कि मैं एक सिस्टम हूँ और मैंने मेरे हाथ ऐसे ऊपर कर लिए, तो ये एक स्पेसिफिक स्टेट हो गई बॉडी की। तो इस स्पेसिफिक स्टेट के अंदर बॉडी के अंदर ENERGY स्टोर हो रही है, जमा हो रही है, और स्टेट की वजह से अगर बॉडी के अंदर ENERGY जमा होती है तो उसे क्या बोला जाता है? पोटेंशियल ENERGY बोला जाता है। जब बॉडी अपने डिस्कम्फर्ट से कंफर्ट में आती है तो सारी पोटेंशियल ENERGY काइनेटिक में कन्वर्ट हो जाती है। ऐसी बात है। Expression for potential energy, potential energy, energy के लिए एक्सप्रेशन ना, वर्क इज इक्वल टू क्या होता है? वर्क इज इक्वल टू है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। फोर्स की वैल्यू क्या है? एम जी, और डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू क्या है, है ना। देखिए expression, To carry an object of mass m to height h above the earth surface, a force equal to mg has to be used against the direction of the gravitational force. The amount of work done can be calculated as follows. Force is equal to work is equal to force into displacement. Force कितना है mg, displacement कितना है h, तो फॉर्मूला बन गया mgh, है ना। बेसिकली ये क्या, क्या कहना चाहते हैं, इनका कहना है, देखिए इनका कहना है ऑब्जेक्ट आपका यहाँ पर है, ये आपका ग्राउंड सरफेस है, ये आपका सरफेस है, यहाँ पर है आपका ऑब्जेक्ट। देखो ये है सेंटर बॉडी का, ये है बॉडी का सेंटर, इसके ऊपर क्या हो रहा है, फोर्स एक्ट हो रहा है। तो फोर्स इज इक्वल टू क्या हो गया, एम इंटू जी हो गया। फोर्स इज इक्वल टू क्या हो गया, एम इंटू जी हो गया। ओके, तो जितना उसका वेट है, जितना इसके ऊपर वेट एक्ट हो रहा है, मतलब अर्थ की ग्रेविटी इसके ऊपर जितना फोर्स एक्सर्ट कर रही है उतना ही उसका क्या है, वेट है। और हमें करना क्या है, हमें इस ऑब्जेक्ट को यहाँ से उठाना है और यहाँ पर के यहाँ पर लेके जाना है। इस ऑब्जेक्ट को उठाना है और हमको इसे यहाँ पर लेके जाना है। जो उसकी हाइट है वो हमको देखनी है भाई कितनी है उसकी हाइट, है ना, जो भी इसकी हाइट हो सकती है, मतलब दस मीटर पाँच मीटर जो भी है, तो हाइट पे लेके जाना है पर्टिकुलर। तो वर्क की अगर मैं बात करूँ तो वर्क क्या बोलता है, फोर्स कितना है वो देखो, डिस्प्लेसमेंट कितना है वो देखो, ऐसा बोलता है अपने को फोर्स। तो फोर्स की वैल्यू क्या हो गई, फोर्स की वैल्यू हो गई एम जी के बराबर, है ना। जितना उसका वेट है उतना ही आपको फोर्स लगाना पड़ेगा, तभी तो आप उसको उठा पाओगे। तो ये एम जी बनेगा और जो एस है ये उसकी हाइट, मतलब ये हो गया इसका डिस्प्लेसमेंट। तो ये क्या बन गया आपका, work is equal to M G H. तो आपका वर्क इज इक्वल टू क्या हो गया, work is equal to M G H. तो ये क्या है आपकी, ये है आपकी पोटेंशियल ENERGY. ये क्या है आपकी, ये है आपकी पोटेंशियल ENERGY, ये है आपकी पोटेंशियल ENERGY. यहाँ से इसको उठाओ, यहाँ से उठा के उसको यहाँ तक लेके जाओ, तो ये बन गई आपकी पोटेंशियल ENERGY. ये बन गया पोटेंशियल ENERGY का फॉर्मूला। काइनेटिक का भी हो गया, पोटेंशियल का भी हो गया, राइट। अब इनका कहना है यहाँ पे जो पोटेंशियल ENERGY है वो कैसी है, रिलेटिव है। मतलब मैं बोलूंगा यहाँ पे और यहाँ पे, इसके कंपैरिजन में इसकी ENERGY कैसी है, पोटेंशियल ENERGY ज्यादा है। ओके, समझ में आ रहा है। अब इसके कंपैरिजन में इसकी पोटेंशियल ENERGY, इसके कंपैरिजन में इसकी पोटेंशियल ENERGY बहुत कम है, लेकिन इसके कंपैरिजन में इसकी पोटेंशियल ENERGY ज्यादा है। ओके, क्योंकि यहाँ से अगर मैं हाइट गेन करूँ तो यहाँ पे हाइट जो है कम हो जाएगी, लेकिन इसके हिसाब से अगर मैं गेन देखूँ तो हाइट ये बहुत ज्यादा है। ओके, मतलब ये कैसा है, ENERGY एक रिलेटिव टर्म है। ओके, मैं अगर फर्स्ट फ्लोर पे हूँ और मुझे फर्स्ट फ्लोर पे, फर्स्ट फ्लोर से सेकंड फ्लोर पे जाना तो मेरे लिए वो आसान हो गया, लेकिन अगर मैं ग्राउंड फ्लोर पे हूँ और ग्राउंड फ्लोर से मुझे डायरेक्ट सेकंड फ्लोर पे जाना है तो ये मेरे लिए कैसा हो गया, डिफिकल्ट। ओके, तो पोटेंशियल ENERGY कैसी है, एक रिलेटिव टर्म है।
हम्म, हम्म। चलिए अब क्या बोला है, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ENERGY। ENERGY का ट्रांसफॉर्मेशन, जो ENERGY है वो अलग-अलग फॉर्म में कन्वर्ट होती है। जैसे कि आप देख पा रहे हो इलेक्ट्रिकल ENERGY है, तो इलेक्ट्रिकल ENERGY अगर आप हीटर का यूज़ करेंगे तो हीट ENERGY देगा आपको। ओके, थर्मोकपल का यूज़ करोगे तो थर्मोकपल का यूज़ करोगे तो हीट ENERGY जो है वो इलेक्ट्रिकल ENERGY में कन्वर्ट हो जाएगी। उसके बाद में देखिए यहाँ पे साउंड ENERGY, अगर आप लाउड स्पीकर का यूज़ करते हो तो इलेक्ट्रिकल ENERGY जो है वो साउंड ENERGY में कन्वर्ट हो जाएगी। अगर आप माइक्रोफोन का यूज़ करते हो तो साउंड ENERGY जो है वो इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रिकल ENERGY में कन्वर्ट हो जाएगी। समझ में आ रहा है? ओके चलो, और क्या बोला है देखो जरा, इलेक्ट्रिकल ENERGY, केमिकल ENERGY, तो है ना, सेल का यूज करते हो आप तो इलेक्ट्रिकल ENERGY जो है वो प्राइमरी सेल, प्राइमरी सेल का यूज करोगे तो जो केमिकल ENERGY है वो इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट हो जाएगी। सेकेंडरी सेल का यूज करोगे तो इलेक्ट्रिकल ENERGY केमिकल में कन्वर्ट हो जाएगी। जैसे हमारे पास जो मोबाइल के अंदर जो बैटरी है उसको आप क्या करते हो, यूज करते हो। जब आप यूज करते हो तो वो क्या होता है, केमिकल ENERGY इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट हो जाती है। ओके, अब कुछ सेल ऐसे होते हैं, प्राइमरी सेल ऐसे होते हैं कि उसके अंदर की केमिकल ENERGY इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट तो हो जाती है, लेकिन एक बार वो केमिकल सारे यूज हो गए फिर हमें उसको फेंकना पड़ता है, वो कुछ काम का नहीं रहता। लेकिन जो हमारे मोबाइल के अंदर जो बैटरी है उसमें पहले केमिकल ENERGY इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट हो जाती है और फिर आप उसको जब चार्जिंग करते हो तो इलेक्ट्रिकल ENERGY फिर से केमिकल में कन्वर्ट हो जाती है, है ना। तो जो चार्जिंग वाले सेल होते हैं, बैटरीज होती है, उसको बोला जाता है सेकेंडरी सेल। ओके, देखिए लाइट ENERGY है, लैम्प का यूज करोगे तो इलेक्ट्रिकल ENERGY लाइट में कन्वर्ट हो जाएगी। सोलर सेल का उपयोग करोगे तो लाइट ENERGY इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट हो जाएगी। <clears throat> बाद में मैकेनिकल ENERGY, अगर आप <clears throat> जनरेटर का उपयोग करते हो तो मैकेनिकल ENERGY इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट हो जाएगी। अगर आप फैन का उपयोग करते हो तो इलेक्ट्रिकल ENERGY मैकेनिकल में कन्वर्ट हो जाएगी। ओके, तो ये ENERGY को हम क्या कर सकते हैं, अलग-अलग, अ, फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब हम बात करने वाले हैं law of conservation of ENERGY के बारे में। किसके बारे में बात करने वाले हैं? Law of conservation of ENERGY। ENERGY can neither be created nor destroyed, it can be converted from one form to another, thus the total amount of ENERGY in the universe remain constant. पूरे यूनिवर्स में जो टोटल ENERGY है वो हमेशा कैसी रहेगी, हमेशा कांस्टेंट रहेगी। अपने को ये प्रूव करना है, किसी भी सिस्टम की जो ENERGY रहती है वो कैसी रहती है, कांस्टेंट रहती है। ओके, हम्म।
चलिए एक एग्जाम्पल हम लेते हैं। एक एग्जाम्पल के तौर पे ये पूरा जो ENERGY का एक कंसेप्ट है इसको हम समझने की कोशिश करते हैं, राइट। एक फ्री फॉल का भी कंसेप्ट है। ओके, फ्री फॉल का कंसेप्ट कैसा है, फ्री फॉल का कंसेप्ट भी समझेंगे और यहाँ से हम ENERGY के कंजर्वेशन का लॉ भी हम समझने वाले हैं, दोनों भी चीज़ें हम समझने वाले हैं। तो अगर मैं फ्री फॉल की बात करूँ, ओके, तो फ्री फॉल का मतलब क्या होता है कि बॉडी की मोशन हो रही है लेकिन उस मोशन में उसके ऊपर बस एक ही अगर फोर्स एक्ट हो रहा है, उसके ऊपर बस ग्रेविटेशनल फोर्स अगर एक्ट हो रहा है, तो उस मोशन को क्या बोला जाता है, फ्री फॉल बोला जाता है। Okay, <clears throat> motion of a, motion of an object under gravity only, gravity के अंदर होने वाली मोशन जो है उसे बोला जाता है फ्री फॉल। ओके, अब यहाँ पे एक, एक सिस्टम अपने को दी गई है, तो अपने को चेक करना है कि जो टोटल ENERGY रहती है वो हमेशा कैसी रहती है, कांस्टेंट। मतलब हम प्रूव कर पाएँगे कि law of conservation of ENERGY हमेशा काम करता है। चलो, तो करना क्या है, सबसे पहले आपको, आपको एक हाइट के ऊपर, आपको करना क्या है, आपको एक हाइट के ऊपर एक ऑब्जेक्ट को रखना है, है ना। मतलब आपने क्या किया, इस हाइट के ऊपर एक ऑब्जेक्ट को रखा, बाद में उसको छोड़ दिया आपने, और just before touching the ground, just before touching the ground, okay, तो इस पूरी पाथ में उसकी जर्नी कितनी है ये अपने को चेक करना है। देखो, तो बॉडी की जो टोटल ENERGY होती है, टोटल ENERGY जो होती है बॉडी, वो किससे बनती है, उसकी पोटेंशियल ENERGY से बनती है और उसकी काइनेटिक ENERGY से बनती है। ये जो है, ये है आपका केस नंबर वन, ये जो है आपका केस नंबर वन। पहले केस में क्या हो रहा है, पोटेंशियल ENERGY, पोटेंशियल ENERGY है ना, पोटेंशियल ENERGY. तो पोटेंशियल ENERGY किसके बराबर है, एम जी एच के बराबर है, और kinetic ENERGY half M V square के बराबर है। तो आप देख सकते हो इनिशियली ये जो ऑब्जेक्ट है वो रुका हुआ है। अगर ये ऑब्जेक्ट इनिशियली रुका हुआ है, मतलब इसकी जो इनिशियल वेलोसिटी u है वो कितनी हो गई, जीरो। अगर इसकी वेलोसिटी जीरो है तो ये जो काइनेटिक ENERGY वाली टर्म है ये कित-, क्या आएगी, पूरी जीरो के, पूरी जीरो आ जाएगी, क्योंकि वेलोसिटी इसके अंदर है ही नहीं। तो बचा क्या, एम जी एच, है ना। तो इसकी हाइट कितनी है, एच, तो इसकी ENERGY बन गई एम जी एच। तो इस केस में टोटल ENERGY कितनी बन गई, एम जी एच के बराबर होने वाली है। तो ये बन गया आपका इक्वेशन नंबर वन। आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं, पहली केस हो गई, दूसरी केस की बात करते हैं। देखिए फिर आपने क्या किया, ऑब्जेक्ट को ड्रॉप करवा दिया।
यहाँ से ऑब्जेक्ट आया, ऑब्जेक्ट को आपने ड्रॉप करवा दिया, आपने यहाँ से ऑब्जेक्ट आया, इसको ड्रॉप करवा दिया। मान लीजिए टोटल हाइट कितनी है एच, और आप यहाँ से नीचे आ गए, यहाँ से नीचे आ गए तो कितना हो गया डिस्प्लेसमेंट, एक्स के बराबर हो गया, एक्स इतना डिस्प्लेसमेंट हो गया ऊपर से नीचे की तरफ, और टोटल जो हाइट है वो कितनी है, एच है, टोटल हाइट है एच, लेकिन ऊपर से डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ एक्स। ओके, तो बॉडी जो है यहाँ पर पहुँच गई है, तो यहाँ पर बॉडी के अंदर पोटेंशियल ENERGY भी है और काइनेटिक ENERGY भी है। ओके, पोटेंशियल ENERGY भी है और काइनेटिक ENERGY भी है। ओके, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे हमें निकालना है टोटल ENERGY, तो टोटल ENERGY बन जाएगी potential energy plus kinetic energy, ऐसी दो टर्म यहाँ पे आपकी बन जाएगी। तो जो पोटेंशियल ENERGY है तो किसके बराबर है, एम जी, है ना, एम जी। और हाइट देखो कितनी है, टोटल कितनी हाइट है, टोटल हाइट है एच, और कितना कवर किया एक्स, तो हाइट कितनी बन जाएगी यहाँ पे एच माइनस एक्स, ऐसी हाइट बन जाएगी, राइट। अब काइनेटिक ENERGY देखो कितनी है, काइनेटिक ENERGY कितनी है, हाफ एम वी स्क्वायर। तो मुझे अभी क्या निकालनी है वैल्यू, <coughs> वी स्क्वायर की वैल्यू यहाँ पे निकालनी है, मुझे क्या निकालनी है, वी स्क्वायर की वैल्यू। तो वी स्क्वायर को निकालने के लिए मैं क्या करता हूँ, देखो जरा, वी स्क्वायर को निकालने के लिए देखिए क्या होता है, V square is equal to U square plus twice A S, V square is equal to U square plus twice A S, है ना। तो देखिए ऊपर से आपने ड्रॉप किया तो इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी, जीरो, प्लस यहाँ पे टू लिया मैंने। यहाँ पे देखिए एक्सेलरेशन जो है वो ग्रेविटी का एक्सेलरेशन है, ओके, ग्रेविटी का एक्सेलरेशन डाउनवर्ड है, तो यहाँ पे मैंने माइनस जी लिया। आप नीचे आ रहे हो, है ना, ऊपर से आप नीचे आए तो कितना आपने कवर किया, एक्स। डाउनवर्ड मोशन में डिस्प्लेसमेंट कैसा निगेटिव ले लिया आपने, तो वी स्क्वायर की वैल्यू क्या आ गई, तो यहाँ पे वी स्क्वायर की वैल्यू आ गई टू जी एक्स, ऐसी वैल्यू यहाँ पे आ चुकी है, ऐसी वैल्यू यहाँ पे आ चुकी, टू जी एक्स वैल्यू आ गई। ओके, तो देखो हमें करना क्या है, हमें क्या करना है, यहाँ पे हमको लेना है M G H minus X, है ना, यहाँ पे प्लस, यहाँ पे one by two M V square, है ना, वी स्क्वायर, तो यहाँ पे एम आएगा और वी स्क्वायर, वी स्क्वायर की वैल्यू क्या है, टू जी एक्स के बराबर है, We square की वैल्यू किसके बराबर है, टू जी एक्स के बराबर है। तो देखो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे मैं लिखता हूँ M G H minus M G X, ये हो गया, प्लस यहाँ पे आएगा वन बाई टू, यहाँ पे एम, यहाँ पे टू जी एक्स, ऐसी वैल्यू आ गई। यहाँ पे टू टू जो है कैंसिल हो जाएगा, टू टू यहाँ पे क्या हो जाएगा कैंसिल, तो बचेगा क्या, देखो यहाँ पे क्या बचा, एम जी एच बचा, एम जी एक्स बचा, और देखो यहाँ पे plus M G X, M G X. तो आप देख सकते हो एम जी एक्स और एम जी एक्स ये क्या हो जाएगा कैंसिल, बचेगा क्या एम जी एच। ओके, <clears throat> तो केस नंबर सेकेंड, तो ये अपना केस नंबर सेकेंड था, ये क्या था अपना, ये था अपना केस नंबर सेकेंड। तो पहले वाले में देखो कितनी ENERGY थी, पहले वाले में ENERGY कितनी थी एम जी एच, और दूसरे वाले में कितने हैं एम जी एच। देख पा रहे हो, मतलब जब हाईएस्ट पॉइंट पे था तब भी ENERGY एम जी एच थी, टोटल ENERGY एम जी एच के बराबर थी। जब मिड पॉइंट पे आया तब भी ENERGY किसके बराबर है, एम जी एच के बराबर है, मतलब ENERGY में कोई बदलाव नहीं है। अब लास्ट पॉइंट देखते हैं, केस नंबर थर्ड देखते हैं <clears throat> कि आपने ड्रॉप किया, उसको ड्रॉप किया, अभी वो जस्ट ग्राउंड को टच ही करने वाला है, है ना, वो टाइम पे उसकी ENERGY कितनी रहेगी। तो फिर से लिखेंगे हम, टोटल ENERGY किसके बराबर है, पोटेंशियल ENERGY के बराबर है और काइनेटिक ENERGY के बराबर है, है ना, पोटेंशियल ENERGY और काइनेटिक ENERGY. तो पोटेंशियल देखिए पूरा यहाँ से नीचे आ गया, अभी जस्ट टच करने ही वाला है, मतलब कुछ भी यहाँ पे मान लीजिए कि एकदम गैप ही नहीं है, कुछ भी गैप नहीं है, अब टच होने ही वाला है। ओके, मतलब हाइट देखो यहाँ पे मैं एम जी एच लिखता हूँ और मैं यहाँ पे लिखता हूँ one by two M V square, लेकिन आप देख पा रहे हो जो एम जी एच है यहाँ पे, तो यहाँ पे हाइट कुछ भी नहीं है, मतलब ये पूरी टर्म जीरो, जीरो आ जाएगी, है ना, हाइट कुछ भी नहीं है तो पूरी टर्म क्या आ जाएगी, जीरो, जीरो आ जाएगी। तो यहाँ पे बचेगा क्या, one by two M V square. तो मुझे वी स्क्वायर की यहाँ पे वैल्यू निकालनी पड़ेगी, मुझे वी स्क्वायर की यहाँ पे वैल्यू निकालनी पड़ेगी, है ना, वी स्क्वायर की मुझे यहाँ पे वैल्यू निकालनी पड़ेगी। वी स्क्वायर देखो, V square is equal to U square plus twice A S, ठीक है ना, ट्वाइस ए एस। अब देखिए ऊपर से ड्रॉप किया, मतलब इनिशियल वेलोसिटी तो वैसे भी जीरो थी, बचेगा क्या देखो ट्वाइस एक्सेलरेशन कौन सा है ग्रेविटी का, माइनस जी, क्योंकि डाउनवर्ड होता है। आप ऊपर से नीचे आ रहे हो, मतलब हाइट जो है वो निगेटिव आपको काउंट करनी पड़ेगी। यहाँ पे मैंने आपने माइनस एच लिखा तो यहाँ पे क्या आएगा, twice H, twice G H आएगा, तो यहाँ पे V square is equal to twice G H आने वाला है, राइट। तो देखो वन बाय टू लिखा, यहाँ पे एम लिखा और वी स्क्वायर की वैल्यू जो है वो टू जी एच आ चुकी है, ओके, अब देखो क्या होगा, क्या कैंसिल होगा, जो टू और टू है कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा क्या, यहाँ पे बचेगा एम जी एच। तो ये बन गया आपका total energy M G H के बराबर। टोटल ENERGY जो है वो एम जी एच के बराबर बन गया है, है ना। मतलब ये हो गया आपका case number third, case number one, case number two, case number third. तो केस नंबर थर्ड में आपकी जो ENERGY है वो एम जी एच के बराबर है। उसके बाद में केस नंबर टू में आपकी जो ENERGY है, देखो केस नंबर टू यहाँ पे आपकी जो मिड पॉइंट पे आप पहुँच गए थे तब भी आपकी वेलोसिटी तब, तब भी आपकी ENERGY एम जी एच के बराबर है। और जो इनिशियल पॉइंट था जब आप एकदम टॉप पे थे तब भी आपकी ENERGY एम जी एच के बराबर थी। टॉप पे जब थे तब भी ENERGY एम जी एच के बराबर, राइट। मिड पॉइंट पे पहुँचे तब भी ENERGY एम जी एच के बराबर, और फाइनल कंडीशन में भी ENERGY एम जी एच के बराबर। मतलब तीनों ही कंडीशन में आपकी ENERGY कहीं पर भी नहीं बदली है। एक आइसोलेटेड सिस्टम की ENERGY हमेशा कंजर्व रहती है, टोटल ENERGY उसकी जितनी होती है स्टार्टिंग से एंड तक उतनी ही रहती है। तो हमने law of conservation of energy को प्रूव कर दिया फ्री फॉल का एग्जाम्पल लेके। ओके, ये सब कुछ मैंने आपको बता दिया। देखो इन्होंने बताया है case number, case number one, case number two और केस नंबर थ्री, तीनों ही केस में ENERGY उनकी सेम सेम है। ओके, अभी जो बात है वो पावर की बात होने वाली है। देखिए पावर की बात <clears throat> डेफिनेटली अगर आप देखिए आप ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर पे जाना चाहते हो, ओके, तो डेफिनेटली आप अगर चढ़ते हो सीढ़ियाँ तो आप बहुत फास्ट फास्ट चढ़ो, फास्ट आप चढ़ोगे। लेकिन अगर आप वही पिताजी की बात की जाए, पिताजी को अगर बोला जाए चढ़ने के लिए तो पिताजी बहुत समय लेंगे, क्योंकि ENERGY, ठीक है ना, यहाँ पे वर्क डन तो सेम ही है, मतलब दोनों को भी सेम ही हाइट पे चढ़ना है, डिस्प्लेसमेंट तो दोनों का सेम ही होने वाला है, लेकिन टाइम जो है दोनों को अलग-अलग लगने वाला है। ओके, मतलब दोनों की पावर अलग-अलग है। वर्क कितना हुआ और कितने समय में हुआ ये भी इंपॉर्टेंट है। ओके, आप सीढ़ियां चढ़ोगे तो आप एक मिनट के अंदर ही चढ़ जाओगे, आपके पिताजी को पांच मिनट लग जाएँगे। तो वर्क पर यूनिट टाइम इसे बोला जाता है power. Work per unit time इसको क्या बोला जाता है, इसे पावर बोला जाता है। ओके, इसे पावर बोला जाता है, ऐसी बात है। और पावर का यूनिट क्या होता है, देखो पावर का यूनिट होता है वैट। पावर का यूनिट होता है वैट, मतलब पावर होता है one joule upon one second, है ना। पावर का यूनिट क्या होता है, वैट। वन वैट का मतलब क्या होता है, वन जूल ENERGY आपने खर्च कर ली वन सेकेंड में, तो उसे बोला जाता है वन वैट। ओके, देखिए one horse power, one horse power मतलब होता है seven forty six watt. Seven forty six watt मतलब सेवन फोर्टी सिक्स जूल, इतनी ENERGY अगर आप एक सेकंड में खर्च करते हो तो उसे बोला जाता है सेवन फोर्टी सिक्स वैट। तो unit of energy for the commercial use is kilo watt, है ना। कमर्शियल यूज के लिए जो ENERGY का यूनिट होता है वो किलो वैट होता है, किलो वैट, है ना। एक किलो वैट मतलब एक हजार जूल ENERGY आपने खर्च की एक सेकंड में।
है ना, 1000 joule energy perform in 1 second is called 1 kilowatt power, इसे 1 किलोवाट पावर बोला जाता है। अपने घर में जो इलेक्ट्रिसिटी का मीटर होता है उसके अंदर जो यूनिट होता है इसे बोला जाता है 1 किलोवाट आवर, है ना। 1 किलोवाट आवर, 1 किलोवाट पावर आपने एक घंटे के लिए यूज कर ली। 1 किलोवाट मतलब होता है 1000 वैट और 1 आवर मतलब होता है 3600 सेकेंड, 3600 सेकेंड। तो 1000 वैट, 1000 वैट मतलब 1000 जूल पर सेकेंड, और यहाँ पे 3600, तो ये आएगा 36 लाख जूल। इतनी ENERGY जो है 36 लाख जूल इतनी जो ENERGY है वो खर्च होने वाली है। 36 लाख जूल इतनी जो ENERGY है वो खर्च होती है, है ना। 36 लाख जूल का मतलब होता है 1 किलोवाट आवर, इसको लिखा जाता है 3.6 इंटू टेन टू पावर 6 जूल, ऐसा भी आप उसको बोल सकते हो, है ना। 1 यूनिट अपने जो इलेक्ट्रिसिटी का एक यूनिट जो अपना बर्न होता है तो उसे बोला जाता है 1 किलोवाट आवर। तो अब तक हमने पूरा थ्योरी पार्ट देख लिया। अभी हम इस चैप्टर के एक्सरसाइज में दिए गए क्वेश्चन न्यूमेरिकल बेसिकली उसको सॉल्व करेंगे, क्योंकि न्यूमेरिकल्स बहुत सारे बच्चों को डिफिकल्ट लगते हैं, तो वो सभी मैं न्यूमेरिकल सॉल्व करके यहाँ पे देने वाला हूँ। देखिए क्या बोला गया है, an electric pump has 2 kilowatt power, how much water will the pump lift every minute to a height of 10 metre. ठीक है, चलिए पेज को दो पार्ट में डिवाइड कर लीजिए। ओके, इनका कहना है कि 10 मीटर में कितना पानी जो है लिफ्ट किया जाएगा पंप के द्वारा, तो वाटर का हमें क्या निकालना है, मास निकालना है, कितना वाटर लिफ्ट किया जाएगा। ओके, तो 10 मिनट है ना, सॉरी कितना, 10 मीटर की हाइट पे 2 किलोवाट पावर है और 10 मीटर की ऊंचाई पर लेके जाना है। ओके, एवरी मिनट, देखो यहाँ पे how much water will the pump lift every minute. तो देखिए पावर की बात करते हैं, पावर कितनी है आपके पास में, 2 किलोवाट, इसका मतलब होता है 2000 जूल, इतनी पावर आप एक सेकंड में खर्च करते हो। तो इस तरीके से आपको पूरा एक मिनट, एक मिनट यूज करनी है मशीन, है ना। तो टोटल अब ENERGY की मैं बात करता हूँ, ENERGY is equal to क्या हो जाएगा, पावर इंटू टाइम। पावर कितनी है देखो, 2000 जूल आप खर्च कर रहे हो एक सेकंड में, ऐसा आपको एक मिनट के लिए मशीन चलानी है ना, एवरी मिनट, मिनट की बात की गई है, मतलब 60 सेकेंड्स आपको चलानी है मशीन। तो हम देखेंगे कितनी ENERGY यहाँ पे खर्च होने वाली है। तो सेकेंड सेकेंड हो जाएगा कैंसिल, तो यहाँ पे क्या होगा 2000 जूल इंटू 60, तो यहाँ पे क्या होगा 12, है ना, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, और कितने जीरो, चार जीरो देखो, चार जीरो आ गए। इतनी ENERGY खर्च होने वाली, एक लाख बीस हजार जूल इतनी ENERGY खर्च होने वाली है उसको लिफ्ट कर, मतलब अगर हमने ये जो पंप है टू किलोवाट पावर वाला, इसको हमने एक मिनट तक यूज किया तो ये जो ENERGY देने वाला है वो ब-, एक लाख बीस हजार जूल इतनी ENERGY अपने को देगा। अब अपने को करना क्या है, दस मीटर की ऊंचाई पर वाटर को चढ़ाना है। ओके, तो देखिए वर्क डन क्या होता है, वर्क डन होता है force into displacement, force into displacement. तो फोर्स अपने को निकालना है, तो फोर्स मतलब क्या हो जाएगा, वाटर का, वाटर का जो वेट होता है वही फोर्स लगेगा। जितना वाटर का वेट होगा उतना ही वेट अपने, उतना ही फोर्स हमें लगाना पड़ेगा उसको लिफ्ट करने के लिए। तो फोर्स की जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगी, वेट के बराबर, मतलब यहाँ पे आएगा M G multiplied by S, है ना। और यहाँ पे वर्क, वर्क तो पता ही है कितना हुआ है, एक लाख बीस हजार जूल इतना वर्क होगा, ये तो पता ही है। तो हम लिखेंगे यहाँ पे एक लाख बीस हजार जूल, एक लाख बीस हजार जूल, है ना, एक, एक लाख बीस हजार जूल इतना हो गया आपका वर्क डन। ओके, यहाँ पे मैं लिखता हूँ एम इंटू जी और यहाँ पे मैं लिखता हूँ एस, है ना, M into G into S. तो एस की वैल्यू कितनी है, टेन, तो ग्रेविटी कितनी है वो भी टेन है, टेन ले लेते हैं, यहाँ पे दिया नहीं है तो टेन ले लेते हैं हम। यहाँ पे आएगा एम, यहाँ पे जी की वैल्यू टेन आएगी और एस की वैल्यू कितनी आएगी, टेन आएगी। यहाँ पे देखिए one two zero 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 zero, तो मैं क्या करता हूँ, मैं इस जीरो को कैंसिल करता हूँ, इन जीरो को कैंसिल करता हूँ। ओके, तो यहाँ पे एम आएगा, यहाँ पे आएगा वन टू जीरो जीरो और यहाँ पे यस, ये तो हमने कैंसिल कर ही दिया पहले, तो one two zero zero kilogram इतना वाटर का वेट होगा जो आप दस मिनट में, मतलब दस मीटर की हाइट पे एक मिनट में इतना वाटर का जो मास है वो लिफ्ट किया जाएगा। एक बार चेक कर लीजिएगा। ये हो गया पहले क्वेश्चन का आंसर। दूसरा क्वेश्चन करते, दूसरा क्वेश्चन किया जाएगा। यहाँ पे देखिए जरा, देखो क्या बोला गया है, if a one two double zero watt electric iron is use daily for thirty minutes. Okay, एक इलेक्ट्रिक आयरन आपके पास में है, प्रेस है ना, प्रेस करने के लिए यूज किया जाता है उसको। तो पावर देखिए, पावर कितनी है, वन टू जीरो जीरो वैट, इसका मतलब कितना होगा, one point two kilo watt. Okay, इसको आप यूज करते हो डेली, आप यूज करते हो थर्टी मिनट्स के लिए, है ना। तो टाइम देखिए, टाइम कितना हुआ, थर्टी मिनट्स। थर्टी मिनट्स का मतलब क्या होता है, थर्टी मिनट्स का मतलब होता है हाफ आवर, है ना, हाफ आवर, हाफ आवर हो गया। Okay, how much total electricity consume in the month of April. Okay, चलिए तो अप्रैल मंथ में ना, अप्रैल में कितने दिन होते हैं, अप्रैल में टोटल कितने थर्टी डेज होते हैं ना, तो थर्टी डेज का अपने को हिसाब लगाना है कितना यूनिट जलेगा। ओके, तो अपने को पता है वन किलोवाट आवर है ना, one kilowatt hour, one kilowatt hour मतलब होता है वन यूनिट। तो अभी हम पहले किलोवाट आवर निकालेंगे। ENERGY का मतलब क्या होता है, ENERGY का मतलब क्या होता है, ENERGY का मतलब होता है पावर इनटू टाइम। तो पावर कितनी है देखो जरा, पावर है वन पॉइंट टू, पावर है वन पॉइंट टू, टाइम कितना है देखो जरा, टाइम है हाफ आवर, हाफ आवर है ना, देखो देखो पावर है one point two kilowatt, time है half hour, half hour, one point two multiplied by half kilowatt hour है ना, एक दिन का चल रहा है अपनी, एक दिन का, क्योंकि थर्टी मिनट्स यूज किया जाता है ना डेली, तो ये कितना आएगा one point two into into one by two, तो ये आएगा zero point six, zero point six kilowatt hour, hour है ना, ये हो जाएगा ENERGY। लेकिन थर्टी डेज का अपने को निकालना है, तो टोटल ENERGY कितनी हो जाएगी, टोटल ENERGY अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे zero point six multiplied by thirty आएगा किलोवाट आवर, तो पॉइंट सिक्स और जीरो, ओके, तो ये पॉइंट से पॉइंट मरेगा है ना, पॉइंट से पॉइंट मर जाएगा। इसको मैं लिखता हूँ ये सिक्स बाय टेन है और ये थर्टी है, तो जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या एटीन है ना, तो ये कितना बचा एटीन किलोवाट आवर है ना, और वन किलोवाट आवर मतलब वन यूनिट होता है। यहाँ पे कितना हुआ एटीन किलोवाट आवर, टोटल एटीन यूनिट्स हो गए इसके, कितने हो गए एटीन यूनिट्स, इतने पूरे अप्रैल के मंथ में आपके बर्न होने वाले, इतने पूरे अप्रैल के मंथ में आपके बर्न होने वाले। ओके, बाकी अगर पाँच रुपए इतनी प्राइस है, है ना, तो फाइव से इसको मल्टीप्लाई कर दो, उतने पैसे आपको देने पड़ेंगे अप्रैल महीने में। क्या बोला है, if the ENERGY of a ball falling from a height of ten meter is reduced by forty percent, how high will it rebound. जो ऑब्जेक्ट है यहाँ से नीचे गिरा, अब इनका कहना है कि इसकी जितनी ENERGY थी वो चालीस परसेंट उसमें से रिड्यूस हो गई, तो ये कितना बाउंस होगा ये अपने को चेक करना है। ओके, तो दस मीटर की हाइट पे तो उसकी जो ENERGY थी वो टोटल जो ENERGY थी वो पोटेंशियल है ना हाइट के ऊपर, उसकी जो पोटेंशियल ENERGY थी पर्टिकुलर हाइट पे वो अपने देखेंगे। यहाँ पे देखो एम जी एच, ओके, एम जी एच। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ एम जी, दोनों को ही मेंशन नहीं किया गया है, हाइट मेंशन की गई है, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ मल्टीप्लाइड बाय टेन, मतलब ये आएगा टेन एम जी एच। इतनी उसकी energy, ten, ten into M G है ना, टेन इंटू एम जी, ये उसकी ENERGY थी, टेन एम जी ये उसकी ENERGY थी। अब ये नीचे गिरा, अब ये नीचे गिरा, नीचे गिरने के बाद में इसकी चालीस परसेंट ENERGY खर्च हो गई। अब टेन का चालीस परसेंट है ना, टेन का चालीस परसेंट कितना होगा वो जरा देखो आप, है ना। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ forty percent of ten M G, ten M G का फोर्टी परसेंट कितना होगा देखो जरा, देखो कितना हो रहा है, zero zero cancel, zero zero cancel, क्या बचा फोर एम जी। तो टेन एम जी का forty percent four M G हुआ, तो बचा कितना, ten M G minus four M G, तो कितनी ENERGY बची उसके पास में सिक्स एम जी, तो सिक्स एम जी इतनी ENERGY बची है। ओके, फिर वो जमीन को लगेगा और रिबाउंड होगा, रिबाउंड होगा ना, वो ऐसा टप्पा खाएगा और ऊपर जाएगा। तो यहाँ पे जब टप्पा खाया तो उसकी ENERGY कितनी सिक्स एम जी, तो कितना उड़ेगा ये पूछा गया है। तो देखिए अपने को जाना है एम जी एच, कितना उड़ेगा एच निकालना है, और ENERGY कितनी है देखो जरा, एम सिक्स एम जी इतनी ENERGY है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे M G cancel, M G cancel, तो एच की वैल्यू कितनी आएगी सिक्स मीटर, सिक्स मीटर इतना बाउंस होगा, देख लो। आगे बढ़ते हैं, the velocity of a car increases from fifty four kilometre per hour to seventy two kilometre per hour, how much is the work done if the mass of the car is one five double zero kilogram. मतलब जो ENERGY है फिफ्टी फोर से seventy two kilo, kilometre per hour हो गई, तो उसके ऊपर कितना वर्क डन किया गया ये अपने को चेक करना है, उसके ऊपर कितना वर्क डन किया गया ये अपने को चेक करना है। तो देखिए वर्क डन जो होता है वो सिंपली यहाँ पे change in kinetic ENERGY, change in kinetic ENERGY, kinetic में ENERGY में होने वाला बदलाव ये बॉडी के ऊपर एक्ट होने वाले ENERGY के बराबर होता है। ओके, तो पहले कितनी ENERGY थी और लास्ट में कितनी ENERGY थी। ओके, इसको अगर मैं ऐसा सिस्टम में कन्वर्ट करूँ तो देखो fifty four multiplied by five by eighteen करना पड़ता है अपने को। फिफ्टी फोर किलोमीटर पर आवर को अगर अपने को कन्वर्ट करना है मीटर पर सेकंड में तो अपने को फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करना पड़ता है। ओके, तो कितना आएगा देखो जरा, अठारह त्रिक चौपन, तीन पाँची पंद्रह, मतलब फिफ्टीन, फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड आ गया। उसके बाद में 72 किलोमीटर पर आवर, इसको भी फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करो, अठारह चौक बहत्तर है ना, अठारह चौक बहत्तर आणि चार पंचवीस म्हणजे ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। तो उसकी वेलोसिटी थी 15 मीटर पर सेकेंड, तो अभी इसकी वेलोसिटी होगी 20 मीटर पर सेकेंड। ओके, ऐसी हो गई है। तो देखो यहाँ पे हम बोलेंगे final, final kinetic energy minus initial kinetic energy, initial kinetic energy है ना, फाइनल माइनस इनिशियल। तो फाइनल कितनी है, सेवन, मतलब 20 मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ one by two M V square, V square की वैल्यू कितनी है देखो जरा, 20, तो 20 का स्क्वायर कितना आएगा, 20 इंटू ट्वेंटी है ना, 400 कर लेते हैं, 400 माइनस यहाँ पे क्या आएगा वन बाई टू, यहाँ पे आएगा एम और है ना वी स्क्वायर, तो पहले कितनी थी 15, 15 का स्क्वायर है ना 225। देखा, तो यहाँ पे one by two common, M common, M की वैल्यू कितनी है 1500, one by two into one five zero zero, four hundred minus two two five कितना होगा देखो जरा। ओके, कितना होगा देखो, इसको सेपरेट कर लो, ये अलग चीज़ है, ये रफ कैलकुलेशन है आपका, कितना होगा देखो जरा, है ना। तो ये हो जाएगा 750। ओके, 750 मल्टीप्लाइड बाय 400 में से 225 गए, कितना बचा यहाँ पे, कितना बचा 75, मतलब 375, मतलब 175 ऐसा बचा है, 175, ठीक है ना। अब इसका जो भी मल्टीप्लिकेशन आएगा, इसका जो भी मल्टीप्लिकेशन आएगा वो आप कर सकते हो, है ना, उतना तो आप कर सकते हो, इतना अगर मैंने करके दिया है तो। हम्म, तो देखो कितना है, 175 आएगा मल्टीप्लाइड बाय 75। ओके, ओके कितना आएगा, 13125, One three one two five और कितना ज़ीरो एक ज़ीरो, इतना जूल, इतना वर्क इसके ऊपर होगा। ओके, मैंने आपको तरीका बता दिया, हो सकता है थोड़ा कैलकुलेशन में गड़बड़ हो सकता है कहीं पे, तो उसको आप चेक कर सकते हो, राइट। तो मैंने सारे आपको मेथड तो बता दिए है ना, न्यूमेरिकल जितने थे उसके सारे मेथड बता दिए। एक आखिरी है, Ravi applied a force of 10 newton, move a book 30 centimetre in the direction of the force, how much the work done by the Ravi, है ना। वर्क इज इक्वल टू कितना होगा, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। फोर्स कितना है 10 न्यूटन, और यहाँ पे कितना बुक का डिस्प्लेसमेंट 30 सेंटीमीटर, मतलब 0.3 मीटर। ओके, तो ये कितना होगा 3 जूल, है ना। 10 से ये 0.3 है ना, तो यहाँ पे 10 लिखेंगे और यहाँ पे 10 बाय 3 लिखेंगे, तो 3 जूल इतना वर्क डन हो जाएगा। ओके, तो मैंने सारे आपको थ्योरी पार्ट बताया, पूरा न्यूमेरिकल बताया, रिवीजन करने की कोई आवश्यकता नहीं है। होमवर्क क्या, होमवर्क चैप्टर के बीच की एक्सरसाइज जो है, बाकी जो रिमेनिंग प्रॉब्लम है सॉल्व कर लीजिए। और बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का, आपने पूरा लेक्चर देखा। ऐसे ही हमारे साथ में बने रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।